हेलो हेलो, हाँ मैं तो लाइव ही हूँ। हाय हाय बच्चा एक्चुअली वैसे मैंने इस बीच में दो बार अपना इंट्रोडक्शन दे दिया था और सेशन का इंट्रोडक्शन दे दिया था, पर आपको तो पता ही है रीत सदा यही चली आई कि मैं इधर से लाइव आ जाऊंगी पर अड्डा वाले मुझे वहां से लाइव नहीं करेंगे। तो कोई बात नहीं, आज भी ऐसा ही ठीक है। अब गिने चुने दो तीन दिन तो रह गए हैं। Anyway, thank you so much, thank you so much for your patience. I hope I'm live, I hope I'm audible as well as visible. Thank you so much. आप लोगों ने यहाँ पर मेरा इंतजार किया, आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। Okay, we have Advita. Hi Advita, hi Hridyansh, hello hello Arhan, कैसे हो आद्या? हाय अश्विनी, हाय युवराज, हाय सिद्धि, क्या हाल है Shantanu? Hi hi Deepanshi, hi Renu, hi Ishmeet, hi Raghav, what's up suspense, कैसे हो, क्या हाल है Niyati? Hi Gaurav, hi Yoshika, how are you Sahil, hi Chetna, Harpreet, hello Harpreet, hi Parul, how are you? Hi Ashish Riser, hi hello. Okay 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 okay, hello hello, very good evening, good evening. Hi Shantanu, कैसे हो, क्या हाल है? Hi Siddharth, okay okay okay. Muskan कैसे हो, क्या हाल है? आज आप लोगों का हिंदी का पेपर था और मैं उम्मीद करती हूँ कि आपका पेपर बहुत ही अच्छा गया होगा। और अब तो बस इंग्लिश का पेपर है ट्वेंटी सेकेंड को और उसके लिए एकदम फुल ऑन तैयारी करनी है। ये चीज़ हमेशा याद रखना, कभी भी जब आप एक पेपर देकर आते हो और दूसरे पेपर के लिए अब आपको अपना माइंडसेट रेडी करना होता है तो भूल जाना पिछले पिछले पेपर में क्या हुआ था क्या नहीं हुआ था, आपकी एक्सपेक्टेशंस मीट हुई नहीं हुई। अगर उन एक्सपेक्टेशन को लेकर हम लोग चलते रहेंगे तो आज का, कल का, परसों का दिन भी खराब हो जाएगा, है ना। कभी कभी तो ऐसा होता है कि किसी पेपर को हम ऐसा सोचते हैं, मेरे साथ हुआ था क्लास टेंथ में, मैं मैथ्स के पे, पेपर के बाद में घर आके इतना रोई थी क्योंकि मुझे लग रहा था कि मैंने पूरा पेपर बिगाड़ दिया है और बिल्कुल भी मेरा पेपर अच्छा नहीं गया है। बट बाद में जब हमारा रिजल्ट आया, हमारे सीजीपीए सिस्टम होता था, तो हमारा जब रिजल्ट आया तो मैथ्स में मुझे ऐसा लग रहा था कि या तो मैं फेल हो जाऊंगी या मैं जस्ट पास होंगी। बट जब मेरा रिजल्ट आया तो 9.6 जीपीए थी मैथ्स के अंदर। तो बहुत बार कभी कभी हम अपने आप से असेस कर रहे होते हैं या फिर फ्रेंड्स के साथ असेस कर रहे होते हैं, उसमें और एक्चुअली जो ग्रेडिंग सिस्टम होता है आपके टीचर्स के पास उसमें बहुत डिफरेंस होता है। तो कॉन्फिडेंस के साथ में फटाफट से इंग्लिश की तैयारी करना शुरू करो, है ना। मैंने देखे एक दो कमेंट्स बीच में, इसीलिए मैं आपको एड्रेस कर रही हूँ इस इशू को, बिल्कुल भी दिमाग पे हावी मत होने देना। ऑलराइट, आज की इस क्लास के अंदर हम इंटायर राइटिंग सेक्शन करने वाले हैं। तो अगर आपने राइटिंग सेक्शन का डब्ल्यू भी नहीं पढ़ा है तो भी इस क्लास में अगर आप आकर बैठ गए हो तो क्लास के एंड होने तक आपको सब कुछ पता होगा और आप बहुत अच्छा करोगे 18 नंबर के लिए, ठीक है। तो आज की क्लास 18 नंबर के लिए होने वाली है देवी और सज्जनों। फटाफट से कॉपी निकालो और सारे के सारे फॉर्मेट्स और सब कुछ लिख डालो। ओके, लेट्स स्टार्ट। कहाँ चली गई पेंसिल? काचा। Anyway, so writing section, writing section में आपके कौन कौन से टॉपिक्स आते हैं, एक एक टॉपिक को जरा गौर फरमा के करते जाएंगे। हाँ जी, राइटिंग सेक्शन 18 नंबर का सेक्शन है और इसके अंदर 8 नंबर तो आपको बहुत टुच्चे टुच्चे क्वेश्चन करने से ही मिल जाएंगे। राइटिंग सेक्शन के अंदर एक तरफ आपका शॉर्ट कंपोजिशन है। यार पुरानी वीडियोस देख देख के इधर उधर के सारे टॉपिक्स मत करते रहना यार, एक बार 5 मिनट तसल्ली खा के एक बार सिलेबस देख लो। शॉर्ट कंपोजिशन के अंदर आपको दो टॉपिक्स पूछे जाएंगे, एक है नोटिस, पक्का पूछा ही जाएगा। नोटिस वाला जो क्वेश्चन होगा इसमें दो ऑप्शंस होंगे, कोई एक करना ही करना है, तो नोटिस नॉन नेगोशिएबल है, छोड़ के तो कतई नहीं जा सकते। इसके बाद आता है आपका इनविटेशन एंड रिप्लाईज। एक क्वेश्चन इनविटेशन से आएगा, एक क्वेश्चन रिप्लाई से आएगा, दोनों में से कोई भी एक अच्छे से प्रिपेयर कर लिया तो हो गया काम, ठीक है। तो इनविटेशन एंड रिप्लाईज और नोटिस हो गया आपकी शॉर्ट कंपोजिशन में। 50 से भी कम वर्ड्स लिखने हैं, 50 से भी कम वर्ड्स के अंदर आपको यहाँ पे 4-4 नंबर मतलब 8 नंबर मिल जाएंगे। इसके बाद में बाकी के 10 नंबर ने जो बीटी दे रखी है उसको देख लेते हैं। सबसे पहले वी हैव लेटर राइटिंग। अब लेटर राइटिंग के अंदर हम लोग ने क्या देखना है, लेटर राइटिंग के अंदर हमारे को दो क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। एक क्वेश्चन हमारा आएगा लेटर टू द एडिटर से और दूसरा क्वेश्चन आएगा हमारे जॉब एप्लीकेशन से। अब आप पूछोगे मैम इसके अंदर ऑप्शन आएगा, बिल्कुल ऑप्शन आएगा। एक क्वेश्चन तय है कि लेटर टू द एडिटर का ही आएगा, दूसरा क्वेश्चन तय है कि जॉब एप्लीकेशन का ही आएगा। तो मैम मेरे को क्या करना चाहिए, लेटर टू द एडिटर करना चाहिए, जॉब एप्लीकेशन करना चाहिए? जॉब एप्लीकेशन करना चाहिए, क्योंकि जॉब एप्लीकेशन के अंदर पेटेंट बॉडी होती है। मैंने जो आपको पेटेंट बॉडी कराई हुई है, अगर आप पहली क्लास में आज ही बैठे हुए हो तो अभी मैं पेटेंट बॉडी आपको करा दूंगी। आप जो पेटेंट बॉडी आज मेरे साथ करोगे वो लिटरली हर क्वेश्चन पे फिक्स हो जाती है, बिल्कुल दिमाग नहीं लगाना, रट्टा मार के जाना है, वही की वही बॉडी लिख कर आनी है, 5 में से 5 आ जाएंगे।
इसीलिए लेटर टू दी एडिटर की बजाय जॉब एप्लीकेशन करना ज्यादा बेटर है। पर अगर आपके अंदर क्रिएटिविटी का कीड़ा है और आप ऐसे सोच रहे हो कि नहीं मुझे तो अपने से ही बनाकर आंसर लिखना है, तो फिर आप लेटर टू दी एडिटर भी करके जा सकते हो। पांच नंबर का ये क्वेश्चन होगा। इसके बाद में आ जाएगा अभी हमारी नेक्स्ट पांच नंबर की फाइट जो कि लॉन्ग कंपोजिशन से आएगी। ये वाले में तुम लोगों को थोड़ा सा संभल के फाइट करना होगा क्योंकि यहाँ नंबर कट सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे नंबर ना कटे इसके लिए थोड़ी एक्स्ट्रा प्रैक्टिस यहाँ पर हमें जरूर करनी होगी। आर्टिकल और रिपोर्ट में आएगा आपके ऑप्शन, आर्टिकल और रिपोर्ट के अंदर ऑप्शन आएगा, आप जो चाहे सेलेक्ट कर लीजिए। दोनों के अंदर थोड़ा दिमाग लगाना पड़ेगा, थोड़ी क्रिएटिविटी लगानी पड़ेगी, तब जाके मामला यहाँ पर ये फिक्स होगा। तो आर्टिकल और रिपोर्ट में से जो भी आप सेलेक्ट करते हो, याद रखो इन दोनों का फॉर्मेट लगभग सेम है। इसके अंदर कंटेंट पे बहुत ज्यादा फोकस किया जाता है और छोटे-छोटे सेंटेंसेस बनाकर, सिंपल सेंटेंसेस बनाकर इसमें भी पांच में से पांच लाए जा सकते हैं, ठीक है। तो ये तो आपका हो गया सिलेबस, जिसके अंदर यहाँ पर आपके ऑप्शन है, यहाँ पर ऑप्शन है, या इंटरनल चॉइस है, पर इन दोनों के बीच में कोई ऑप्शन नहीं है, ठीक है। ऐसे आपका राइटिंग सेक्शन आता है अट्ठारह मार्क्स का। अब चलो एक एक क्वेश्चन जरा करके देख लेते हैं, है ना। सबसे पहले हम लोग कर लेते हैं नोटिस। भाई नोटिस क्यों लिखा जाता है? नोटिस इसके लिए लिखा जाता है ताकि सामने वाले पर्सन को, ग्रुप ऑफ पर्सन्स को इन्फॉर्म कर दिया जाए किसी एक चीज के हैपनिंग या नॉन हैपनिंग के बारे में। तो जब हम किसी एक चीज के बारे में किसी को इन्फॉर्म कर रहे होते हैं तो हम नोटिस लिखते हैं, ठीक है। यहाँ पर अगर मेरे को पूरे के पूरे देश को इन्फॉर्म करना है, पूरे के पूरे शहर को इन्फॉर्म करना है, उतनी बड़ी ऑडियंस को इन्फॉर्म करना है, तब मैं नोटिस नहीं लिखती हूँ। नोटिस बड़ी ऑडियंस के लिए लिखा जाता है, पर इतनी बड़ी ऑडियंस के लिए भी नहीं लिखा जाता। आप किसी सोसाइटी के लिए लिख सकते हो, मॉल के बाहर लगा सकते हो, ऐसी ऑडियंस के लिए नोटिस आप लिख सकते हो। नोटिस के अंदर आपको पांच चार नंबर मिलने वाले हैं और ये जो चार नंबर है, ये चार नंबर आपको तीन चीजों के ऊपर डिपेंडेंट होंगे आपके ये चार नंबर। सबसे पहले आ गया आपका फॉर्मेट, इसके साथ में आता है आपका यहाँ पे आप क्या लिखते हो तो हो गया आपका कंटेंट, और इसके साथ में आ गया आपका एक्सप्रेशन, यानी कि आपके स्पेलिंग में कोई मिस्टेक नहीं होनी चाहिए, आपके ग्रामर के अंदर कोई मिस्टेक नहीं होनी चाहिए। अगर ये तीनों चीजें अपने प्लेस पे है तो चार में से चार नंबर मिल जाएंगे। अब ये तीनों चीजें अपने प्लेस पे कब होती हैं? जब आप यहाँ पे फॉर्मेट से ही सही शुरुआत करते हो, एक सही शुरुआत मिल जाती है फॉर्मेट से। तो फॉर्मेट के लिए सबसे पहले तो आप यहाँ पर एक बॉक्स बनाएंगे नोटिस में। अरे ये क्या हो गया? हाँ जी, नोटिस में सबसे पहली एक चीज जो आपको ध्यान रखनी है वो ये है कि आपकी आंसर कॉपी में फ्रेश पेज से शुरू होगा नोटिस, फ्रेश पेज से। ये कुछ कंजूस बच्चे जो होते हैं ना, जो आधे आधे में से नया सेक्शन शुरू कर रहे होते हैं, नए क्वेश्चन शुरू कर रहे होते हैं, तुमने पैसे दिए हैं उस आंसर कॉपी के, और अभी फिलहाल के लिए तो उसके लिए पेड़ काट जा, काटा जा चुका है, तो फिलहाल के लिए अच्छे से अपना जो है नोटिस वोटिस नए पेज से शुरू कर दो ताकि उसको बाद में रिसाइकल करें तो दुख भी ना हो।
ठीक है, यहाँ पेज वेस्ट नहीं कर रहे, यूटिलाइज कर रहे हो आप, गाइडलाइंस होती हैं ये। नए पेज से शुरू करना है, एक ही पेज पे नोटिस आएगा, नोटिस दो पेज पे नहीं जा सकता। आपने कभी नोटिस बोर्ड आधा आधा टंगा हुआ देखा नहीं ना, तो दो पेज पे नहीं जाएगा, एक ही पेज पे आना चाहिए। नंबर वन चीज, बॉडी आपने जैसे यहाँ पर बॉक्स बना दिया, बॉक्स बनाने के बाद में अब इसको फटाफट से फिल करना शुरू करते हैं। सबसे पहले तो यहाँ पर ऑर्गेनाइजेशन का नाम आएगा, तो नेम ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन लिख लीजिए। तो आपके एकदम बीच में एकदम सेंटर के अंदर आ जाएगा नेम ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन। जिस ऑर्गेनाइजेशन के लिए आप ये नोटिस लिख रहे हैं उस ऑर्गेनाइजेशन का नाम आ गया। उसके नीचे मिडिल के अंदर कैपिटल लेटर में N O T I C E notice आ गया। आपके मार्जिन के साइड में लगकर यहाँ पर डेट आ जाएगी, date of writing the notice होता है ये। एंड then इसके बाद में नेक्स्ट लाइन में आप यहाँ पर हेडिंग डाल देंगे। बच्चों हेडिंग डालनी इसलिए जरूरी है ताकि सामने वाले को पता चल सके कि इस नोटिस के अंदर क्या लिखा हुआ है। नोटिस डांस कंपटीशन के बारे में, मेरा और डांस का कोई लेना देना नहीं है तो मैं क्यों पढ़ूं, इसीलिए हेडिंग यहाँ पर डालनी बहुत ज्यादा जरूरी है। जैसे ही आपने हेडिंग यहाँ पर मेंशन कर दी तो अब फटाफट से आ जाएगी आपकी बॉडी। ये बॉडी के अंदर कुछ एक चीजें आपको मेंशन करनी पड़ेगी जो अभी मैं बता रही हूँ आपको। थोड़ा सा छोटा कर देते हैं इसको, जगह नहीं है नहीं तो। अब इसके अंदर कुछ एक चीजें मेंशन करनी है जो अभी मैं बताने वाली हूँ। इसके अलावा आप यहाँ पर क्या करोगे, यहाँ पर फटाफट से कर दोगे सिग्नेचर। ठीक है, आपका सिग्नेचर यहाँ पर आ जाएगा। सिग्नेचर के बाद में आपका नीचे फुल नेम आ जाएगा, आधा नाम दिया हुआ है तो आधा लिख देना। और उसके नीचे आ जाएगी डेजिग्नेशन। डेजिग्नेशन का मतलब होता है आपकी पोजीशन उस ऑर्गेनाइजेशन के अंदर। ये क्वेश्चन में गिवन होती है, अगर गिवन नहीं है तो मत लिखना, ठीक है। तो ये बेसिकली आपके नोटिस का फॉर्मेट है, चार नंबर का फॉर्मेट है, फटाफट से लिख लो, समझ में आई। तो अभी ये चार नंबर का फॉर्मेट इसके लिए है क्योंकि देखो वैसे तो अगर हम देखें तो नोटिस के फॉर्मेट का नंबर तो एक ही होता है, फॉर्मेट करेक्ट होने पर एक ही नंबर मिलता है, फॉर्मेट गलत होने पर एक ही नंबर कटता है, पर इस फॉर्मेट पे कंटेंट बहुत लार्जली डिपेंडेंट होता है, इसीलिए मैंने इसको चार नंबर का बोला। एनीवे, सो अभी जब हमने यहाँ पर फॉर्मेट समझ लिया है कि ये सारी चीजें होगी तो ये भी बता देती हूँ कि यहाँ पर कहाँ पर आपको लाइनें छोड़नी है और कहाँ पर लाइनें नहीं छोड़नी है। ये टोटली आपके प्रेजेंटेशन पर्पस पे, आपके प्रेजेंटेशन पे डिपेंड करता है और आपके प्रेजेंटेशन पर्पस के लिए है। यहाँ पर लाइनें छोड़ने से या नहीं छोड़ने से नंबर कटते या मिलते नहीं है। लाइनें छोड़ना आपके स्कूल के अंदर इसके लिए एडवाइस किया जाता है ताकि आपकी प्रेजेंटेशन अच्छी हो, उसकी वजह से लेजिबल आंसर्स लगे और नेचुरली जो नंबर कट सकते थे वो ना कटे। इसके अलावा इसका और कोई पर्पस नहीं होता। अब फटाफट से आ जाते हैं बॉडी पे। बॉडी पे CBSE कहता है शुरुआत करनी ही है तो दिस इज टू इन्फॉर्म से करो। तो दिस इज टू इन्फॉर्म से फटाफट से हम करेंगे हमारे नोटिस की शुरुआत।
और आगे बढ़ते जाएंगे, हम बताएंगे भाई किनको इन्फॉर्म करना है, तो फटाफट से लिख देंगे भाई कौन से पार्टिसिपेंट्स है उनको इन्फॉर्म कर देना है कि भाई इन सारे लोगों को इन्फॉर्म करना है। फिर हम बताएंगे कि आखिरकार क्या किस चीज के लिए इन्फॉर्म करना है। हाँ, तो यहाँ पर इन्फॉर्म करने से पहले बताएंगे ऑर्गेनाइजर्स के बारे में। हम बताएंगे कि भाई सच एंड सच ऑर्गेनाइजेशन जो है वो ऑर्गेनाइजर है, क्या ऑर्गेनाइज कर रही है, तो इवेंट के बारे में बता देंगे। फिर बता देंगे कब ऑर्गेनाइज कर रही है, तो डेट बता देंगे, टाइम बता देंगे, वेन्यू बता देंगे। ठीक है, अब इसके बाद में यहां पर हमने ये तो बता दिया है कौन ऑर्गेनाइज कर रहा है, क्या ऑर्गेनाइज कर रहे हैं, डेट टाइम वेन्यू भी बता दिया है। अगर कोई स्पेशल इन्फॉर्मेशन सामने वाले को लगेगी तो वो स्पेशल इन्फॉर्मेशन दे देंगे, ताकि से सामने वाला वो भी कर ले, भाई नाम वाम किसी को सबमिट करना है, कोई फीस वीस सबमिट करना है तो वो भी बता दिया। स्पेशल इन्फॉर्मेशन के बाद में एक लाइन लिखेंगे जिसमें लिखेंगे कि भाई अगर तुम्हें और कोई ज्यादा सवाल हो तो मेरे से ज्यादा पूछने की जरूरत नहीं है, सीधा अंडरसाइंड से पूछो। For more information, for more information, contact the undersigned. Contact the undersigned. ये लो, इसके साथ में नोटिस हो गया आपका कंप्लीट। अब यहाँ पर हमारा जो CBSE है, CBSE कहता है मेरे हिसाब से तो तुम जो चाहे वो लिखो, मेरे को कोई टेंशन नहीं है, कुछ एक चीजों का ध्यान जरूर रखना, नहीं तो पिट्टी हो जाएगी। CBSE कहता है शुरुआत करने में तुम ये जरूर बता दो कि तुम इन्फॉर्म करने के लिए लिख रहे हो, पार्टिसिपेंट्स बता दो कि किन के लिए लिख रहे हो, ऑर्गेनाइजर्स बता दो, सारी रेलिवेंट डिटेल्स दे दो, डेट टाइम वेन्यू की। इसके बाद में तुम ये भी छोड़ दो, एक ये बात भी सामने वाले को बता दो कि अगर उसे ज्यादा इंफॉर्मेशन चाहिए तो वो अंडरसाइंड के पास जा सकता है। और जो स्पेशल इंफॉर्मेशन मैंने क्वेश्चन में मेंशन करने को कही है, मतलब क्वेश्चन में मेंशन करी है, वो वाली भी इंफॉर्मेशन इसमें मेंशन कर दो। तो CBSE को यही सारी चीजें चाहिए होती है, तो हमने ये सारी चीजें हमारे बॉडी के अंदर डाल दी, तो हमारी बॉडी हो गई एकदम सर्वगुण संपन्न। यानी इसकी मदद से मुझे चार में से चार मिल सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर इस बॉडी को हम फॉलो करते हैं तो कुछ इस प्रकार दिखती है ये। सबसे पहले एक बॉक्स बनाएंगे, बॉक्स में ऊपर लिखेंगे Maruti public school new Delhi, इधर लगाया नोटिस NOTICE, इधर डाला ट्वेंटी सेकेंड सितंबर तुम्हारे लिए फरवरी होगा, ट्वेंटी एक्स एक्स तुम्हारे लिए ट्वेंटी ट्वेंटी फोर होगा। इसके बाद में मैंने क्या किया, इसके बाद में मैंने फटाफट से लगा दिया मेरा heading online course on news reading. ठीक है, तो मैंने यहाँ पर ये बता दिया कि मेरा नोटिस किस बारे में है। ठीक है, ऑनलाइन कोर्स के बारे में है, न्यूज रीडिंग के बारे में। ऑल राइट, चलिए फिर फटाफट से इसको शुरू करते हैं। The school is thrilled to announce an online news reading course for class eleventh and twelfth students during the summer break.
In this course, students will learn to understand news reports, build the habit of reading the news regularly, and will have a chance to interact with well-known journalists. Interested students can register for the workshop by 2nd October 20XX. For more details, contact the undersigned. इसके बाद आ गया Ritwik Sen, editor of the school magazine. अब आप देखेंगे कि हमने सारी बातें जो डिस्कस करी है वो सब कुछ है, पर दिस इज टू इन्फॉर्म नहीं है। दिस इज टू इन्फॉर्म इसके लिए नहीं है क्योंकि इन्होंने ऑर्गेनाइजर से शुरू किया है और इसी लाइन से शुरू किया है जहां पर अनाउंस कर रहे हैं, वो इन्फॉर्म कर रहे हैं। अगर आपके पास भी ऐसा कोई क्रिएटिव तरीका है ये बताने का कि आप अनाउंस कर रहे हैं या इन्फॉर्म कर रहे हैं, तो आप भी वैसे शुरू कर सकते हैं। नहीं दिमाग में घंटी बज रही है तो दिस इज टू इन्फॉर्म से शुरू कर देना, ठीक है। तो हमने जो बातें डिस्कस करी है वो सारी की सारी बातें यहाँ मौजूद है। हमारा यहाँ पे ऑर्गेनाइजर का नाम है, नोटिस आ गया, डेट आ गया, आपका हेडिंग आ गया। देखो किस तरीके से इन्होंने यहाँ पर क्या किया है, ऑर्गेनाइजर, अ, बता दिया है, इवेंट बता दिया है, आपका पार्टिसिपेंट्स यहाँ पर आ गए हैं, कब होगा ये भी बता दिया है कि कहाँ पर आपके साथ ये, मतलब कहाँ पर आप इस कोर्स को ले सकते हो। अच्छा, एक स्पेशल इंफॉर्मेशन जो स्कूल जरूर, अ, आपके क्वेश्चन के अंदर मेंशन होगी ये वाली कि student will learn to understand news report, build the habit of reading, blah blah blah. ये जर्नलिस्ट तक लेकर हमने केवल क्वेश्चन से उस स्पेशल इंफॉर्मेशन को चिपका दिया है। क्वेश्चन जो कह रहा है कि भाई ये आप नोटिस में जरूर डाल देना, तो हमने कहा दिया ठीक है डाल देंगे। क्वेश्चन से उठाया और क्वेश्चन से यहां पर इसको लिख दिया, और फिर हमने वापस से जो कॉल फॉर एक्शन है वो दे दिया कि भाई इंटरेस्टेड स्टूडेंट्स जो है वो वर्कशॉप के लिए रजिस्टर कर सकते हैं, डेट डाल दी, इतनी डेट तक रजिस्टर कर सकते हैं। CBSE कहता है कंक्लूजन में हमेशा अंडरसाइंड को इंक्लूड करो, तो कर दिया। For more details contact the undersigned. अब यहां पर हमारा फुल नेम आ जाएगा, फुल नेम के ऊपर सिग्नेचर आते हैं, आ, सिग्नेचर, ये आपका फुल नेम आ गया और ये रहा आपका designation editor of the school magazine. So अगर आप लोग बेसिकली इतनी सी चीजों को, इतनी सी बात को ध्यान रख लोगे तो आपके नोटिस के अंदर चार में से चार आ जाएंगे। पर एक तकलीफ है, एक छोटी सी तकलीफ है, और वो छोटी सी तकलीफ ये है कि बहुत बार इस बॉडी को लिखते टाइम बच्चे एक चीज भूल जाते हैं, और वो ये है कि नोटिस हमेशा थर्ड पर्सन में लिखा जाता है। अगर तो गलती से आपने आई वी ये इस्तेमाल कर दिया यहाँ पे तो नंबर कट जाएंगे। नोटिस हमेशा और हमेशा थर्ड पर्सन में होना चाहिए। अगर इस चीज का आप ख्याल रखोगे तो आपके एक्सप्रेशन के नंबर कहीं नहीं जाएंगे और आप चार में से चार लेकर आओगे। आप देखना, आपको जो एग्जाम्पल मैंने अभी दिखाया था इसमें भी हमने थर्ड पर्सन मेंटेन किया हुआ है। हमने यहाँ ये नहीं लिखा माय स्कूल, आर स्कूल, ऐसा कुछ भी नहीं लिखा। हमने डायरेक्ट क्या लिखा है, द स्कूल। अगर हम चाहते तो हम यहाँ पर और क्या लिख सकते थे, मारुति पब्लिक स्कूल, तो हम वो भी लिख सकते थे, पर आई, माई, आर, वी, अस ये नहीं चलेगा, ठीक है। एकदम स्ट्रिक्टली थर्ड पर्सन ही यहां पर फॉलो करना होगा, ठीक है।
समझ में आ गई? ऑल राइट, अब यहाँ पर इससे जुड़े हुए कुछ कॉमन डाउट्स मैं ले लेती हूँ। मुझे पता है कि आपके दिमाग में होगा मैम ये गिवन नहीं है तो क्या करेंगे, X Y Z, X Y Z school, X Y Z colony, X Y Z society, pseudonym डालेंगे। ठीक है, आपको आपकी ये जो डेट है ये ऑलरेडी फिक्स्ड है आपके दिमाग में, ट्वेंटी सेकेंड फरवरी। बाकी इनमें से सब कुछ आपको आपके दिमाग में इमेजिन करना होता है, आधी बातें दी होती है आधी नहीं दी होती, सब इमेजिन करनी है। अगर आपका नाम गिवन नहीं होगा तो सूडोनम आएगा A B C, X Y Z, S D C. अगर डेजिग्नेशन गिवन नहीं होगा तो मन से बनाकर डेजिग्नेशन बिल्कुल मत लिखना। अगर डेजिग्नेशन गिवन हो तभी डेजिग्नेशन डालना, अगर डेजिग्नेशन गिवन नहीं है स्किप, बिल्कुल नहीं लिखना। ठीक है, इसके साथ में, इसके साथ में कंप्लीट हो गया है आपका नोटिस राइटिंग। देखो यार, सिग्नेचर डालना हमेशा अच्छा ही होता है, नहीं तो क्या होता है ना कि अगर आप सिग्नेचर अवॉइड कर दोगे या सिग्नेचर हट जाएगा तो कहीं ना कहीं उससे ऑथेंटिसिटी हट जाती है। मान लो प्रिंसिपल ने कोई नोटिस लगवाया है और उस पर प्रिंसिपल का सिग्नेचर ही नहीं है, तो ऐसे तो कोई भी प्रिंसिपल टाइप करके नोटिस चिपका देगा। तो नोटिस के अंदर सिग्नेचर होना एक अच्छी चीज होती है, उससे ऑथेंटिसिटी जो है नोटिस की बनी रहती है। ठीक है, ऑल राइट। अब जब आप समझ चुके हो कि नोटिस राइटिंग कैसे लिखते हैं और इसमें किन-किन चीजों का ध्यान रखना होता है, आ जाते हैं फटाफट से इनविटेशंस एंड रिप्लाईज पे। अब इनविटेशन एंड रिप्लाईज का जो फंडा है वो ये है कि आप सामने वाले को किसी को इनवाइट करना चाहते हो किसी इवेंट के अंदर, तो आप इनविटेशन लिखते हो, और इनविटेशन आपके और उसके रिलेशन के ऊपर डिपेंड करता है। अगर आप सामने वाले को बहुत करीब से जानते हो, यानी कि आपका वो दोस्त लगता है या फिर फैमिली मेंबर है, तो ऐसे में आप हमेशा इनफॉर्मल इन्विटेशन भेजते हो। जबकि अगर आपका और उसका रिलेशन काफी फॉर्मल है कि ना तो वो आपका दोस्त लगता है ना वो आपकी फैमिली में काउंट होता है, तो ऐसे में आप उसे हमेशा फॉर्मल इनविटेशन भेजते हो। तो इनविटेशन बेसिकली किसी इवेंट के लिए बुलावा भेजने के लिए होता है। ये दो तरीके का हो सकता है, एक हो गया आपका फॉर्मल इनविटेशन, एक हो गया आपका इनफॉर्मल इनविटेशन। मैंने आपको बता दिया कि कौन-कौन सा किस केस में जाता है। अब जब आपके तर-, आपके पास में किसी चीज के लिए इनविटेशन आया है, आपको किसी इवेंट के लिए बुलाया गया है, तो नेचुरली आप रिप्लाई भी करोगे। वैसे मुझे पता है कि इंडिया के अंदर रिप्लाई करने का कोई रिवाज नहीं है, इनविटेशन ले लेके रख लेते हैं, रिप्लाई किसी को कतई नहीं करते कि आएंगे या नहीं आएंगे। और हम लोग इतने शर्मीले किस्म के लोग भी होते हैं कि अगर रिप्लाई, हाँ जी हाँ जी बिल्कुल आएंगे, अरे हम आपको कार्ड भेजने की जरूरत नहीं थी, हम वैसे ही आ जाते। तो हम वैसे भी बड़े शर्मीले किस्म के लोग होते हैं कि अगर हमें नहीं भी जाना होता है तब भी हम हाँ भर देते हैं, कहते हैं हाँ जरूर आएंगे, ठीक है। बट ऐसा नहीं होना चाहिए। जो भी इनविटेशन आपके पास में आया है, चाहे फॉर्मल आया है चाहे इनफॉर्मल आया है, उसके लिए हमेशा रिप्लाई करना चाहिए, ताकि से सामने वाला जिसने आपको इनविटेशन भेजा है उसके जो भी प्लान्स है आपको लेकर वो अकॉर्डिंगली ऑल्टर कर सके। तो रिप्लाई भी फॉर्मल इनविटेशन का फॉर्मली जाता है तो फॉर्मल रिप्लाई बन जाता है, और इनफॉर्मल इनविटेशन का इनफॉर्मली जाता है तो इनफॉर्मल रिप्लाई बन जाता है।
ठीक है, अब बात कर लेते हैं इन सारे के सारे इनविटेशंस की फटाफट से सिंगुलरली। तो अगर हम बात करते हैं हमारे फॉर्मल इनविटेशन की, यार फॉर्मल इनविटेशन जो होता है वो तब लिखा जाता है जब मेरे को सामने वाले को इनवाइट करना है और उसका और मेरा रिलेशन ना फ्रेंड्स का है ना फैमिली का है। फॉर्मल इनविटेशन जो है वो दो पार्ट्स में या दो तरीके से लिखा जा सकता है। I am sorry, आप या तो इसमें कार्ड बना सकते हो या फिर आप इसके अंदर लेटर भेज सकते हो। अगर इवेंट बहुत बड़ा है और बहुत सारे लोगों को बुलाना है एक साथ, क्वेश्चन के अंदर बहुत सारे लोगों को बुलाने की बात हो रही है, तो ऐसे में हमेशा कार्ड जाता है। जबकि अगर एक इवेंट के अंदर किसी एक इंसान को बुलाना होता है या फिर क्वेश्चन में पर्टिकुलरली किसी एक इंसान को इनविटेशन भेजने की बात हो रही है और खास करके तब हो रही है जब वो इंसान आपके लिए चीफ गेस्ट बन के आएगा या चीफ स्पीकर बनकर आएगा, तो उसके लिए हम हमेशा क्या करते हैं, लेटर लिखते हैं। तो याद रखो कार्ड सिर्फ तब होगा जब आपके पास में रेसिपिएंट्स बहुत सारे हों। अगर इनवाइट को रिसीव करने वाले लोग बहुत सारे हैं तभी आप कार्ड बनाएंगे, नहीं तो आप हमेशा क्या करेंगे, लेटर बनाएंगे। ये ध्यान रखना है आपको फॉर्मल इनविटेशन में। फॉर्मल इनविटेशन के अंदर इसके अलावा बाकी सारी टेंशन छोड़ दो, बस ये चीज है जो क्वेश्चन पढ़कर आपको डिसाइड करनी होगी तुरंत ही। अब बात कर लेते हैं कि कार्ड और लेटर का फॉर्मेट क्या है और इसे कैसे बनाते हैं। जब आपको कार्ड बनाना होता है तो इसके अंदर भी नोटिस वाला ही आ, सारी चीजें लागू होती है। इसको भी आपको एकदम फ्रेश पेज से बनाना होता है और एक ही पेज पर कंप्लीट करना होता है, क्योंकि कार्ड आधा आधा नहीं आता, सारी इंफॉर्मेशन आपकी एक ही पेज पर होनी चाहिए। जब आप कार्ड बना रहे होते हो तो याद रखना कि इसे सिंगल लाइन फॉर्मेट के अंदर, सिंगल सेंटेंस फॉर्मेट के अंदर लिखते हैं। इसके अंदर बार बार फुल स्टॉप्स नहीं लगते हैं, एक ही सेंटेंस के अंदर कार्ड बनाया जाता है। प्रेजेंटेशन यहाँ पे, सॉरी प्रेजेंट टेंस जो है वो यहाँ पर फॉलो किया जाता है, तो प्रेजेंट टेंस में बनाना है, सिंगल सेंटेंस में बनाना है। और इस चीज का बहुत अच्छे से ध्यान देना है कि यहाँ पर थर्ड पर्सन का इस्तेमाल किया जाएगा। बिना थर्ड पर्सन के कार्ड में आप you know grammar में जरूर मार्क्स कटवा दोगे, तो थर्ड पर्सन आपको जरूर यहाँ पर ध्यान रखना है। बॉक्स बनेगा ये आपको बहुत ज्यादा यहाँ पर ध्यान रखना पड़ेगा, और कोई भी फाइनल पंक्चुएशंस यहाँ पर नहीं आएंगे। हम हमेशा आदत रखते हैं कि जब भी कोई एक चीज लिखना खत्म कर देते हैं, बंद कर देते हैं, तो फटाफट से वहां पर फुल स्टॉप लगा देते हैं, क्वेश्चन मार्क लगा देते हैं, एक्सक्लेमेशन पॉइंट लगा देते हैं। यहाँ पर ऐसा कुछ नहीं करना है, क्योंकि अगर आपने यहाँ पर फाइनल पॉइंट लगा दिया या फाइनल पंक्चुएशन लगा दिया तो इसका रूल जो है वो टूट जाएगा और ग्रामर के नंबर कट जाएंगे। ओके, जब आपने ये चीज का ध्यान में रखा है तो याद रखो कि इसके फॉर्मेट के अंदर ये सिंगल लाइन में कौन-कौन सी बातें मेंशन करनी है। एक और चीज मैं आपको बता, बता देती हूँ, आप जब भी कार्ड बनाएंगे तो इसको सेंट्रली अलाइंड लगेंगे रखेंगे, इसको ना तो इधर ना ज्यादा इधर रखना है, सेंट्रली बीच के अंदर इसको डालना होता है। तो चलो फिर फटाफट से आपने यहाँ पर स्टार्ट करना है नेम ऑफ the host से। सबसे पहले तो आपको बता देना है कि भाई कौन है जो कि इनवाइट कर रहे हैं।
उसके बाद में आपको यहाँ पर बता देना, एक्सटेंड कर देना इनविटेशन कि भाई हम लोग क्या कर रहे हैं, इनविटेशन एक्सटेंड कर रहे हैं कि आपको इनवाइट कर रहे हैं कॉर्डली। अब इसके बाद में आपने बता दिया कि ये जो इनविटेशन है ये इनविटेशन है किसके लिए, तो बड़ा बड़ा आपका इवेंट आ गया कि भाई ये जो इवेंट है इस इवेंट के लिए हम आपको बुला रहे हैं। यहाँ पर इसकी डिटेल्स आ जाएंगी, जैसे कि ये इवेंट की डेट क्या है, इस इवेंट में टाइम या अगर कोई ड्यूरेशन है तो वो है क्या, और इसकी वेन्यू भी हमने यहाँ पर बता दिया। अगर कोई स्पेशल इन्फॉर्मेशन यहाँ पर आगे से क्वेश्चन बोल रहा है मेंशन करने के लिए, तो स्पेशल इन्फॉर्मेशन भी आप यहाँ डाल सकते हो। फॉर एग्जाम्पल चीफ गेस्ट कौन होने वाले हैं, या फिर यू नो चीफ मिनिस्टर आने वाले हैं, ड्रेस कोड क्या है, ये सारी जो स्पेशल इन्फॉर्मेशन है वो स्पेशल इन्फॉर्मेशन आप ज़रूर यहाँ पर मेंशन कर सकते हो। अदरवाइज अगर आप चाहो तो वो भी छोड़ देना, कोई इतना लोड नहीं है। बट अगर क्वेश्चन में स्पेसिफिकली कोई एक चीज़ पे जोर दिया जाता है यू शुड ऑल्सो इंक्लूड करके, तो फिर उसको इंक्लूड करना ही करना पड़ेगा, ठीक है, नहीं तो नंबर कट जाएंगे। ओके, अब जब आपने ये कर लिया है तो हमारा जो इनविटेशन है वो एक तरीके से लाइंड अप हो चुका है। यहाँ पर फुल स्टॉप लगाने की जरूरत नहीं है, यहीं पर मामला खत्म हो गया। आ जाते हैं इधर, लिखेंगे R S V P, R S V P लिखेंगे। आर एस वी पी का मतलब होता है प्लीज रिस्पॉन्ड। अगर आपको ये इन्विटेशन मिल गया है, जो कि मिल ही गया होगा, तो प्लीज इस इनविटेशन के लिए रिस्पॉन्ड कर दीजिए, हमें बता दीजिए कि आप आने आने वाले हो या नहीं आने वाले हो। ये कहता है आरएसवीपी। तो आरएसवीपी में हम होस्ट का नाम लिख देते हैं नीचे, ठीक है, जो लोग भी आपका ये इनविटेशन एक्सटेंड कर रहे हैं उनका नाम लिख देते हैं, यही वाला नाम आ जाएगा यहाँ पे, और कॉन्टैक्ट डिटेल्स आ जाएगी ताकि सामने वाला क्या कर सके, आपको बता सके कि वो आने वाला है या नहीं। और इसके साथ आपका जो लेट, जो कार्ड फॉर्मेट का इनविटेशन है वो हो जाएगा कंप्लीट, ठीक है। इसी तरीके से आपको इसको लिखना होता है, ध्यान आपको रखना होता है कि ये प्रेजेंट टेंस में लिखा जाएगा, और ये भी ध्यान रखना है कि थर्ड पर्सन में लिखा जाएगा, इसमें आप बिल्कुल भी चूक नहीं करेंगे। ओके, सेंट्रली अलाइंड भी इसको रखना होगा। अब आ जाते हैं फटाफट से इस बात पे कि अगर मुझे यही फॉर्मल इनविटेशन में मान लो किसी एक चीफ गेस्ट को बुलाना है, किसी चीफ स्पीकर को बुलाना है और उसको इंडिविजुअली मेरे को इनवाइट करना है, मैं कार्ड तो नहीं भेज सकती क्योंकि कार्ड में तो चीफ गेस्ट नहीं लिखा हुआ होगा, तो मेरे को उसको बताना पड़ेगा इंडिविजुअली इनवाइट भेज के कि मैं आपको एज अ चीफ स्पीकर या चीफ गेस्ट बुला रही हूँ, तो ऐसे में मुझे फॉर्मल लेटर लिखना पड़ेगा। तो मैम फॉर्मल लेटर का क्या फॉर्मेट होता है? बच्चों फॉर्मल लेटर का वही फॉर्मेट होता है जो फॉर्मेट हम पहले से पढ़ते हुए आए हैं। फॉर्मल लेटर का फॉर्मेट कभी नहीं बदलेगा, तो वही रहेगा। तो फॉर्मल फॉर्मेट के लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले आ जाएंगे सेंडर्स एड्रेस पे, इसके बाद में लाइन छोड़ेंगे, डेट डाल देंगे, date of writing the letter जो ऑलरेडी आपको पता है ट्वेंटी सेकेंड ऑफ फरवरी है। लाइन छोड़ेंगे, डालेंगे रिसीवर्स एड्रेस, लाइन छोड़ेंगे, इसके बाद में लिखेंगे सब्जेक्ट, क्योंकि एक फॉर्मल लेटर है तो सब्जेक्ट लिखना और सब्जेक्ट को अंडरलाइन करना बहुत जरूरी है। देखो यार, अगर आप किसी बहुत ही महान इंसान को बुला रहे हो तो नेचुरल सी बात है कि सिर्फ आप ही के दिमाग में तो ये घंटी नहीं बजी होगी कि उसको बुलाया जाए, बहुत सारे लोगों ने उसे इन्विटेशन भेजा होगा, तो आप ही का इन्विटेशन स्टैंड आउट कैसे करे और उन्हें कैसे पता चले कि भाई आप कौन और आप किस लिए बुला रहे हो, उन्हें सब्जेक्ट से पता चलता है। तो सब्जेक्ट के अंदर आपको मेंशन करना चाहिए invitation as chief guest, chief speaker, और अगर कोई इवेंट है तो वो इवेंट भी आप मेंशन कर सकते हो। इसके बाद में आता है आपका सीधा सैल्यूटेशन। सैल्यूटेशन सामने वाले को पुकारना होता है। सैल्यूटेशन में डियर सर को अवॉइड करेंगे क्योंकि डियर सर जो है वो इनफॉर्मल है, ठीक है। हम यहाँ पर या तो सर या मैम डालेंगे या फिर सामने वाले का नाम जो है वो लिख देंगे मिस्टर, मिस, मिसेस, उस हिसाब से हम लोग यहाँ पर सैल्यूटेशन डाल सकते हैं। इसके बाद में आ जाएगा हमारा सीधा फटाफट से बॉडी, मेन बॉडी। अब ये जो मेन बॉडी है, इस मेन बॉडी में क्योंकि आप लेटर लिख रहे हो तो भावनाओं में मत बह जाना, इसमें डेढ़ सौ वर्ड्स लिखने की जरूरत नहीं है, ये पचास वर्ड वाली मेन बॉडी है, इसीलिए आपको वही बातें लिखनी है जो आप एनीवे कार्ड में लिख रहे थे, बस यहाँ पर चीफ गेस्ट वाली लाइन भी आपको इंक्लूड करनी पड़ेगी। तो आप यहाँ पर अपना होस्ट जो आप इन्वाइट कर रहे हैं उनसे बताना शुरू करेंगे। इसके बाद में एक्सटेंड करेंगे इनविटेशन। अब एक्सटेंड इनविटेशन करेंगे तो ये भी बता देंगे कि भाई किस लिए इनवाइट कर रहे हैं, मतलब चीफ गेस्ट के लिए इनवाइट कर रहे हैं या किस पोजीशन के लिए इनवाइट कर रहे हैं। फिर बता देंगे कौन से इवेंट के अंदर इनवाइट कर रहे हैं, बता देंगे कौन सी डेट पे इनवाइट कर रहे हैं, क्या टाइम रहेगा या क्या ड्यूरेशन रहेगा, ठीक है। इसके बाद में वेन्यू बता देंगे कि कहाँ पर आना है। अच्छा, सामने वाले को जो है अभी मेरे को ये कंफर्म भी करना पड़ेगा कि वो आने वाले हैं या नहीं आने वाले हैं, उसी के अकॉर्डिंग मैं सारी अरेंजमेंट करूंगी। तो मैं ये भी बता दूंगी कि मैं उनका रिप्लाई एक्सपेक्ट कर रही हूँ और एक्सपेक्ट कर रही हूँ कब तक, कि भाई ये जो रिप्लाई है ये मैं कब तक एक्सपेक्ट कर रही हूँ, इतने तारीख तक आप मुझे ज़रूर रिप्लाई कर दीजिएगा कि आप आने वाले हैं या नहीं आने वाले हैं। एंड फाइनली मैं यहाँ पर अपना ग्रैटिट्यूड एक्सप्रेस करूंगी क्योंकि इतने महान इंसान ने मेरी चिट्ठी पढ़ी है, और ग्रैटिट्यूड में आ जाएगा मेरा thank you, looking forward to see you, टटटा। ये हो गया मेरा आप, जो इवेंट है, इवेंट का इनविटेशन। इसी, इससे ज़्यादा मेरे को यहाँ पर और कुछ बताने की ज़रूरत नहीं है। अगर यहाँ पर आपके क्वेश्चन के अंदर कोई स्पेशल इन्फॉर्मेशन गिवन है कि आपको गिफ्ट्स भी डिस्ट्रीब्यूट करने हैं, प्राइस डिस्ट्रीब्यूट करने हैं, या आपके लिए हमने ये, ये व्यवस्था करी हुई है, तो वो ज़रूर आप मेंशन कर सकते हो, अदरवाइज वो भी मेंशन करने की ज़रूरत नहीं है। वो तभी मेंशन करना है जब क्वेश्चन स्पेसिफिकली चाहता है कि आप मेंशन करो, नहीं तो नंबर कट जाएंगे। ओके, अब इसके बाद में मेन बॉडी हमारा कंप्लीट हो गया, तो नेक्स्ट पेज पे क्या करेंगे, वही योर्स वाली लाइन जो कि हमारा कॉम्प्लीमेंट्री क्लोज है तो योर्स आ गया। इसके बाद में आ जाएगा हमारा नाम जो कि क्वेश्चन में गिवन है, गिवन नहीं है तो X Y Z A B C आ जाएगा, और आ जाएगा डेजिग्नेशन। डेजिग्नेशन बोले तो पोजीशन, अगर पोजीशन क्वेश्चन में गिवन नहीं है तो अवॉइड कर दीजिएगा।
ठीक है, तो इस तरीके से आप फॉर्मल इनविटेशन लिखेंगे। अगर मान लीजिए बहुत सारे लोगों को लिख रहे हैं तो कार्ड, अगर चीफ गेस्ट, चीफ स्पीकर, जज वज को लिख रहे हैं तो आपका लेटर आ जाएगा। अब बहुत सारे बच्चों को ये कंफ्यूजन होता है कि मैम क्या लेटर भी कार्ड की तरह एक ही पेज पे आएगा? नहीं, लेटर भी कार्ड की तरह एक पेज पे नहीं आएगा। लेटर के अंदर तीन पार्ट्स होते हैं बॉडी के यार। पहले तो वो एड्रेस वाला पार्ट होता है, फिर आपका बॉडी वाला पार्ट होता है, फिर लास्ट वाला पार्ट होता है। उसमें डेढ़ पेज या सवा पेज चला ही जाता है, एक पूरा पेज और तीन चार लाइन दूसरे पेज की हो ही जाती है। तो आप इसमें डरना मत, क्योंकि इसमें कोई बॉक्स बनाने की जरूरत नहीं है। तो अगर ये एक डेढ़ पेज में जा रहा है तो भी चल जाएगा। ओके ओके, चलो, तो अभी आपका ये जो फॉर्मल इनविटेशन है ये तो हम समझ गए कैसे लिखते हैं। अब बात कर लेते हैं हमारे इनफॉर्मल इनविटेशन की कि भाई इनफॉर्मल इनविटेशन जो है हम लोगों को किसको भेजना है और कैसे भेजना है। यार इनफॉर्मल इनविटेशन हम उन लोगों को भेजते हैं जिन लोगों के साथ में हमारा करीबी रिश्ता होता है, ऐसे लोग जो हमारे फ्रेंड्स या फैमिली के अंदर काउंट करते हैं। और इसी वजह से यहाँ पे ये थर्ड पर्सन वाली फॉर्मेलिटी कोई करने की जरूरत नहीं है, ना ही आपको टोन यहाँ पर फॉर्मल रखने की जरूरत है। आप यहाँ पर जैसे अपने यार दोस्तों से बात करते हो, जैसे घर में आपके फैमिली मेंबर्स से बात करते हो, एग्जैक्टली उसी टोन के अंदर इस इनविटेशन को लिखना रहेगा। यहाँ पर सब्जेक्ट वाली फॉर्मेलिटी तकातक करने की भी जरूरत नहीं है। तो आप सिंपली यहाँ पर क्या करेंगे, इसका फॉर्मेट कुछ इस प्रकार है। सब, सबसे पहले आप यहाँ पर सेंडर्स एड्रेस डाल देंगे, आप यहाँ पर एक लाइन छोड़कर डेट डाल देंगे। यहाँ पर रिसीवर्स एड्रेस नहीं आता है, सब्जेक्ट नहीं आता है, सीधा सैल्यूटेशन डाल देंगे। यहाँ पर आप सैल्यूटेशन में डियर को इंक्लूड कर सकते हैं। अगर आपका कोई you know साथ मिलने वाला है, सेम एज ग्रुप का इंसान है, तो डियर के बाद उसका नाम लिख सकते हैं। अगर कोई आपसे बड़ा है तो अपना रिलेशन लिख सकते हैं उनके साथ में, क्योंकि नाम तो बुला नहीं सकते ना, ओ डियर शर्मिला, <laughs> चाटा पड़ेगा। ऑल राइट, तो यहाँ पर आप जरूर वो इंक्लूड कर लीजिए। इसके बाद में आ जाएगा बॉडी। बॉडी के अंदर भी आपको वही बातें इंक्लूड करनी जरूरी है जो हमने फॉर्मल में इंक्लूड की है, बस टोन हमारी बहुत अलग होगी। यहाँ पे हम यहाँ ये कोशिश करेंगे कि सामने वाले को पूरा प्यार और रिस्पेक्ट से बुला पाए। तो बॉडी के अंदर भी हम यहाँ पर क्या करेंगे, सबसे पहले बहुत ही कॉर्डली एक्सटेंड करेंगे इन्विटेशन। इसके बाद में इवेंट बता देंगे कि भाई किस इवेंट के लिए बुला रहे हैं। इवेंट की डिटेल्स यानी कि डेट टाइम वेन्यू बता देंगे कि यार ये डेट टाइम वेन्यू है, इस इन सारी चीज़ों के लिए तेरे को बुला रहे हैं, इस टाइम पे आ, आ, आके ही रहना हंड्रेड परसेंट। अच्छा, इसके बाद में हम आ जाएंगे फटाफट से you know बाकी डिटेल्स पे कोई भी और इन्फॉर्मेशन है मोर डिटेल्स डाल देंगे, क्योंकि ये सामने वाला तो हमारे घर का इंसान है या फिर हमारे यारी दोस्ती के अंदर आता है, तो हम थोड़ा और हंसी मजाक भी कर सकते हैं कि पंद्रह दिन पहले आ जाना, एक हफ्ते पहले आ जाना, तुम्हें तो आना ही पड़ेगा, लड्डू लेकर आने पड़ेंगे, माता पिता को लेकर आना पड़ेगा करके। तो आप चाहिए तो यहाँ पर मोर डिटेल्स डाल सकते हैं। फाइनली आप यहाँ पर भी ग्रैटिट्यूड और लव एक्सप्रेस करेंगे।
और ये लीजिए, इसके साथ में आपका ये जो बॉडी है ये भी हो गया कंप्लीट। अब ये जो ये जो मेन बॉडी है, इस मेन बॉडी के अंदर इसके अलावा और कुछ डालने की जरूरत नहीं है, बस इसके अंदर सबसे ज़्यादा आपको आपके टोन का ख्याल रखना है, बाकी सब सॉर्टेड है। इसके बाद सीधा आप यहाँ पर अपनी योर्स वाली लाइन लिखेंगे जिसको हम कॉम्प्लीमेंट्री क्लोज कहते हैं। योर्स के आगे क्योंकि यहाँ पर फ्रेंड्स और फैमिली इंक्लूडेड है तो आप लविंगली लिख सकते हैं, ट्रूली लिख सकते हैं, अफेक्शनेटली लिख सकते हैं। फिर आ जाएगा आपका नाम, यहाँ डेजिग्नेशन डालने की जरूरत नहीं है क्योंकि घर वाले आप किसी भी डेजिग्नेशन पे इज्जत तो उतनी करेंगे। ऑलराइट, तो इसके साथ में आपका ये भी कंप्लीट हो गया इनफॉर्मल इनविटेशन। याद रखो इनफॉर्मल इनविटेशन के अंदर थर्ड पर्सन अवॉइड करना। कभी-कभी हम प्रैक्टिस करते करते इतना प्रैक्टिस कर लेते हैं फॉर्मल इनविटेशन को कि जब इनफॉर्मल का क्वेश्चन आता है तो यहाँ पर भी थर्ड पर्सन लिख देते हैं। इसको एकदम अच्छे से याद रखना और उल्टा भी मत करना, ऐसा नहीं हो इसका प्रैक्टिस करते करते फॉर्मल में ये ब्लंडर कर दो, है ना। यहाँ पर ना थर्ड पर्सन वाला रूल लागू होता है, ना यहाँ फॉर्मल टोन वाला रूल लागू होता है, ना यहाँ पर आपके, अ, ब-, you know ये जो हम लोग यहाँ पर ये लिख रहे थे इसके अंदर हमारे जो कॉन्ट्रैक्शंस हम यूज नहीं कर सकते वो वाला रूल लागू होता है। आप आराम से जैसे फ्रेंडली बात करते हो वैसे आराम से फ्रेंडली बात करो, जैसे, अ, हम अभी बात कर रहे हैं फ्रेंड्स या फैमिली से बात कर रहे हैं वैसे, ठीक है। तो ये हो गया आपका इनफॉर्मल इनविटेशन। देखो इनविटेशन के क्वेश्चन का आंसर कुछ इस प्रकार दिखता है, कार्ड कुछ इस प्रकार दिखेगा। The principal, staff and students of LJ High School solicit the pleasure of your company on environmental conservation awareness cultural program in the school auditorium on Tuesday 11 September 20XX from uh, 8:30 AM to 11 AM. Join us for a day filled with dance, song, poetry and art exhibition by our talented students. RSVP XYZ member of cultural society और उसके बाद में नीचे यहाँ पर मोबाइल नंबर आ गया। इस प्रकार आपका कार्ड जो है वो लिखा हुआ दिख सकता है। एनीवे anyway, आ जाते हैं फटाफट से इसी इसी बात पे रिप्लाईज पे। इनविटेशन बेटा एक ही आ, ये कार्ड एक ही पेज पे होता है आपका। जो इनफॉर्मल या फिर अगर आपका आ, उसकी बात करते हैं फॉर्मल इनविटेशन जो लेटर के फॉर्मेट में लिखते हो उसमें पेज का कोई बाउंडेशन नहीं है, कोई बाउंडेशन नहीं है, बस पचास वर्ड्स के अंदर अंदर होना चाहिए। तो मेरे ख्याल से वो भी एक सवा पेज पे आ जाता है और उसी से काम हो जाएगा। इंग्लिश में कोई भी आंसर जो होता है वो पॉइंट्स में नहीं लिखना होता है अनटिल और अनलेस सामने वाला कोई एक चीज पॉइंट में मांगे। इंग्लिश में सारे के सारे आंसर्स आपके पैराग्राफ में ही होते हैं।
ठीक है, कार्ड थर्ड पर्सन के अंदर जाता है। अब थर्ड पर्सन के अंदर क्या होता है, जब आपको इस तरीके से कार्ड लिखना पड़े कि आपके पास में सामने वाले के नेम वाली डिटेल नहीं है, तो वहां पे कहीं ना कहीं जैसे योर वाला प्रोनाउन आ गया तो योर वाला प्रोनाउन आ जाता है, बट don't worry, इसको भी आप हैंडल कर सकते हो अगर आप लाइन को थोड़ा सा ट्विस्ट कर दो। जैसे अगर आप यहाँ पर लाइन थोड़ी सी ट्विस्ट कर दो तो इसको भी अवॉइड कर सकते हो। The principal staff and students of L J High School extends invitation for environmental conservation awareness cultural program in the school auditorium on Tuesday. Da, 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 da. तो आप योर भी ओमिट कर सकते हो। तो आपको अगर एग्जैक्टली, जैसी हमने पेटेंट बॉडी बना रखी है, वो पेटेंट बॉडी अगर आप फॉलो कर लोगे तो उसके अंदर मैंने सब कुछ थर्ड पर्सन में किया हुआ है। आप चिंता मत करो, पेटेंट बॉडी डाल देंगे आज आपके वो जो Boards ka Bhramastra वाला उसमें ना, उसमें सेलेक्ट करके सारी पेटेंट बॉडी को एक साथ कंबाइन करके एक फोल्डर बना के, मतलब एक फाइल ही बनाकर और उसमें डाल दूंगी मैं। एनीवे, इसके बाद में आ जाते हैं रिप्लाईज पे। अब यार यहाँ पर मेरे को रिप्लाई करना है, अब चाहे मेरे को कार्ड के फॉर्मेट में ही इन्विटेशन क्यों ना हो, मैं सामने वाले को कार्ड तो वापस नहीं दे सकती, है ना। अब रिप्लाईज में कार्ड्स तो नहीं छपाए होंगे नेचुरली, तो रिप्लाई तो इंडिविजुअली जाता है सामने वाले को। हर इंसान अलग चीज के लिए इनवाइट करता है, हर इंसान अलग डेट के लिए, अलग इवेंट के लिए इनवाइट कर रहा होता है। तो इसीलिए यहाँ पर आप पर्सनलाइज्ड रिप्लाई भेजते हो, इसी वजह से रिप्लाईज हमेशा लेटर के फॉर्मेट में होते हैं। अगर आप यहाँ पे फॉर्मल रिप्लाई कर रहे हो तो फॉर्मल रिप्लाई भी आपका फॉर्मल लेटर के फॉर्मेट में होगा, और अगर आप इनफॉर्मल रिप्लाई कर रहे हो तो आपका इनफॉर्मल लेटर के फॉर्मेट में होगा। तो फॉर्मेट इसके सेम होंगे, फर्क सिर्फ इतना सा है कि आपको यहाँ पर बॉडी थोड़ी अलग अलग हो सकती है। जैसे मान लीजिए अगर मैं फॉर्मल रिप्लाई की बात करती हूँ, आपके पास में फॉर्मल इनविटेशन आया और उसमें अगर आपको फॉर्मल रिप्लाई एक्सटेंड करना हुआ तो आपके पास में या तो क्वेश्चन के अंदर ये चीज मेंशन होकर आएगी कि आपको ये रिप्लाई जो है इसमें एक्सेप्टेंस दिखानी है कि भाई आप इनविटेशन एक्सेप्ट कर रहे हो और आप जाओगे ही जाओगे, या फिर आपको इसको डिक्लाइन करना है, या तो ये क्वेश्चन के अंदर गिवन होगा। अगर ये क्वेश्चन के अंदर गिवन नहीं है तो आप अपनी मर्जी से एक्सेप्ट कर सकते हो या फिर अपनी मर्जी से डिनाई कर सकते हो, आपके जो मन में आए वो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हो। सिमिलरली आपके इनफॉर्मल रिप्लाई के अंदर भी होता है, तो इनफॉर्मल रिप्लाई के अंदर भी ऐसा होता है, या तो आप चाहो तो एक्सेप्ट कर लो, चाहो तो आप रिजेक्ट कर लो। क्वेश्चन में गिवन है कि नहीं एक्सेप्ट ही करना है, रिजेक्ट ही करना है, तो फिर वही फॉलो करना है, ठीक है। अब अगर मान लीजिए आप एक्सेप्ट करते हो तो फॉर्मेट क्या है, फॉर्मेट एग्जैक्टली सेम है, जैसे अभी अभी हमने फॉर्मल लेटर का फॉर्मेट देखा था वही है। रिप्लाई डिनाई के अंदर कैसा फॉर्मेट है, एग्जैक्टली सेम है जैसा हमने अभी फॉर्मल लेटर का फॉर्मल इनविटेशन में आ, देखा था। अगर चेंज आएगा तो सिर्फ और सिर्फ बॉडी में आएगा, ठीक है, एक्सेप्टेंस और आपके डिनायल की बॉडी में चेंज आएगा। देखना अगर आप एक्सेप्ट कर लेते हो या आप डिनाई करते हो तो बॉडी में क्या क्या चेंज है।
अगर आप एक्सेप्ट कर रहे हो तो सबसे पहले तो आपको यहाँ पर ये मेंशन करना होगा कि आप थोड़ा सा इनविटेशन के बारे में मेंशन कर दो कि भाई आपको ये इनविटेशन आया था, मेंशन कर दो कि ये ये डिटेल्स उस इनविटेशन के अंदर लिखी हुई होगी, मेंशन कर दो कि आप इस इनविटेशन को एक्सेप्ट करते हो और एक्सेप्ट करते हुए काफी इलेटेड यानी खुश हो, ठीक है। इसके बाद में फाइनली यहाँ पर ग्रैटिट्यूड मेंशन कर दो और बोल दो that you are looking, uh, that you are looking forward to meet everyone, तो बेस्ट विशेज आपकी यहाँ पर जो है वो दे दो और इसके साथ में आपका जो एक्सेप्टेंस वाला रिप्लाई है वो हो जाएगा कंप्लीट, ठीक है। तो एक्सेप्ट करना है तो इनविटेशन के बारे में बता दो, डिटेल्स दे दो और डिटेल्स कंफर्म कर दो और एक्सेप्ट कर दो और ग्रैटिट्यूड के साथ में बेस्ट विशेस दे दो, तो ये हो गया आपका एक्सेप्टेंस का। अगर आप बाय चांस इसको डिनाई कर रहे हो कि नहीं नहीं मैं तो आ नहीं पाऊंगी, ठीक है, तो ऐसे में भी आपने क्या करना है, यहाँ पर सबसे पहले तो यही मेंशन करना है कि आपको इन्विटेशन आया था। इसके बाद में आपको ये मेंशन करना है कि आप कितने ज़्यादा खुश हो कि ऐसा इवेंट हो रहा है, इसके अंदर आपको बुलाया गया है, तो आप यहाँ पर ऑलरेडी पहले ग्रैटिट्यूड एक्सप्रेस कर दीजिए कि आप कितना ज़्यादा अच्छा फील कर रहे हो कि आपको यहाँ पर बुलाया गया है। इसके बाद में तुरंत रिग्रेट महसूस कर लो कि भाई पर मेरे को इस चीज़ का पछतावा है कि मैं नहीं आ पाऊंगी, तो आप यहाँ पर सॉरी बोल दो और डिनाई कर दो कि मेरे को इस चीज़ का पछतावा है कि मैं नहीं आऊंगी और इसीलिए मैं माफ़ी चाहती हूँ। अब ये चीज़ बताकर CBSE कहता है रीज़न तो दो, रीज़न तो दे दो, बता तो दो कि आखिरकार क्यों नहीं आओगे। तो यहाँ पर रीज़न दे दो कि यार मैं नहीं आ पाऊंगी किसी तो प्रायर कमिटमेंट की वजह से। तो आप यहाँ रीज़न या रीजंस दे सकते हो कि प्रायर कमिटमेंट की वजह से मैं आपके इस इवेंट के अंदर नहीं आ पाऊंगी, मुझे प्लीज माफ कर दीजिएगा। ऑलराइट, इसके बाद में जाते जाते थोड़े बेस्ट विशेस भी दे के चले जाओ कि ठीक है, पर मैं बच्चों को या फिर जिस भी इवेंट के लिए आपको बुलाया गया है, मैं बच्चों को, बड़ों को या जो भी लोग हैं उनको अपनी तरफ से बेस्ट विशेस कन्वे करती हूँ, ठीक है। सो बेसिकली आपको यहाँ पर ज्यादा डिफरेंस नहीं दिखेगा, यहाँ पर एक्सेप्ट करके बात खत्म हो जा रही है, यहाँ पे रिग्रेट शो करने के बाद में रीजंस देने पड़ रहे हैं कि क्यों नहीं आओगे। ये दोनों आपके फॉर्मल रिप्लाईज के बॉडी हैं, ठीक है। ये सारी चीजें जो है आपको फॉर्मल रिप्लाईज के बॉडी में लिखनी है। आप एक्सेप्ट करते हो तो ये सारी चीजें, रिजेक्ट करते हो तो ये सारी चीजें। क्योंकि ये फॉर्मल रिप्लाई है और ये लेटर के फॉर्मेट में भी है, तो याद रखना कि यहाँ पर थर्ड पर्सन ही आएगा। आप ऐसे मत सोच लेना कि यार ये तो लेटर के फॉर्मेट में है, सीधा सीधा इनफॉर्मल में चले गए और थर्ड पर्सन को बीच में खा गए, है ना। ये फॉर्मल रिप्लाई है, चाहे आप एक्सेप्ट कर रहे हो चाहे आप रिजेक्ट कर रहे हो, क्योंकि ये फॉर्मल है ये थर्ड पर्सन में ही आएगा। इसको एक पेज में कंप्लीट करने का कोई लोड नहीं है, लेटर के फॉर्मेट में है, एक सवा पेज में आ सकता है। ओके, क्या क्या लिखना है वो मैंने आपको बता दिया। अब सिमिलरली अगर हम यहाँ पर देख लेते हैं कि हमारे इनफॉर्मल में क्या होगा तो वो भी बता देते हैं।
Informal replies, informal replies में भी आप एक्सेप्ट कर रहे हो, या तो आपको बोला जाएगा एक्सेप्ट कर लो या डिनाई कर दो, और या फिर आपके पास चॉइस आएगी। जो भी सिचुएशन हो क्या क्या मेंशन करना है देखो, सबसे पहले तो आपको पता ही है जब सामने वाला घर वाला होता है और उनसे कोई इनविटेशन आता है तो आप खुश हो जाते हो। तो सबसे पहले अपना जॉय एक्सप्रेस करके इनविटेशन बता दो कि भाई मैं तो बहुत खुश हुई ये इनविटेशन प्राप्त करके। फिर यहाँ पर डिटेल्स कंफर्म कर दो कि भाई ये जो इनविटेशन है इस इनविटेशन के अंदर ये सारी डिटेल्स मेंशन थी। फिर ये मेंशन कर दो कि मैं तो ज़रूर ज़रूर आऊँगी, हो ही नहीं सकता कि मैं ना आऊँ, और ये बताते वक्त बहुत ही खुश हो जाओ। एंड फिर फाइनली अगर कुछ एक्स्ट्रा बातें लिखना चाहते हो तो ठीक है, नहीं तो वही बेस्ट विशेस चिपका के और आपका काम हो जाएगा। अब यहीं पे अगर हम डिनाई की बात करें तो डिनाई करने के लिए सबसे पहले इनविटेशन कंफर्म कर दो कि यार ये जो इनविटेशन है ये मेरे पास आया था, ठीक है। अब इनविटेशन कंफर्म करने के बाद में आपको यहाँ पर ये बताना पड़ेगा कि आपने मुझे याद किया, ओहो बड़ा खुशी हो गई मैं तो। तो यहाँ पर ग्रैटिट्यूड एक्सप्रेस कर दो कि आपने मुझे याद किया। इसके बाद में वही चलेगा जो भी हमने पहले देखा था, रिग्रेट, सॉरी बता दो कि आप बहुत ही ज्यादा सॉरी हो और आप नहीं आ पाओगे। यहाँ पे आपको थोड़ा इनफॉर्मल होकर रीजन देना पड़ेगा कि मैं आना तो बहुत चाहता था पर क्या करूँ, छोटू के बोर्ड एग्जाम्स है इसकी वजह से नहीं आ पाऊंगा। तो यहाँ पर आपको डाल देना है कि आप नहीं आ पाओगे, रीजंस। तो आपने यहाँ पर रीजन डाल दिया और फिर आपने यहाँ पर बेस्ट विशेस कन्वे कर दी। इसमें और आपके फॉर्मल में बस इतना सा फर्क है कि आपका फॉर्मल रिप्लाई जो होता है वो थर्ड पर्सन में होगा और ये जो है ये आपका फर्स्ट पर्सन में एकदम first class conversational friendly tone के अंदर जाएगा। इन दोनों के अंदर यही डिफरेंस है, बाकी इन दोनों के अंदर और कोई डिफरेंस नहीं है। फॉर्मेट का फर्क ये है कि इनफॉर्मल में आपका इनफॉर्मल लेटर का फॉर्मेट यूज होगा, जबकि फॉर्मल रिप्लाईज में फॉर्मल लेटर का। ठीक है, तो इसके साथ रिप्लाईज हो गए डन। देखो इस तरीके से दिखता है जब हम रिप्लाई कर रहे होते हैं। अब ये देखना, ये इनफॉर्मल रिप्लाई है, इनफॉर्मल रिप्लाई है, इसी वजह से सबसे पहले आ गया है सेंडर्स एड्रेस। ये देखो, ये रही डेट, नेहा प्यारी नेहा सैल्यूटेशन। ये देखो इसके बाद में आ गया बॉडी, ये आ गया आपका कॉम्प्लीमेंट्री क्लोज, और ये रहा नाम, क्योंकि नाम गिवन नहीं है क्या करें। देखो कैसे लिखा है, I hope this letter finds you in good health. I am thrilled to receive an invitation for your wedding to be held in Jaipur on 6th and 7th July and would like to extend my heartfelt congratulations to you. We accept your gracious invitation and we are excited to be part of your wedding festivities. I can't wait to meet you and dance all day long. Warm regards, XYZ.
तो देखो ये वाला जो इनविटेशन है ये एक इनफॉर्मल इनविटेशन है, एक्सेप्टेंस का इनविटेशन है, और जो बातें अभी अभी मैंने आपको बताई थी वो सारी बातें इसके अंदर मेंशन है। आपको भी इसी तरीके से सारी की सारी बातें मेंशन करती हुई, करते हुए चलना है, ठीक है। अब यहाँ पर कुछ बातें तो होती है जो आपको सामने वाला जो है आ, आ, बोलता है, क्वेश्चन के अंदर बोलता है आ, एक्सप्रेस करने के लिए, और कुछ बातें आप अपने मन से लिखते हो। For example and dance all day long, ये आपके क्रिएटिविटी पे डिपेंड करता है, इससे ज्यादा या कम नंबर नहीं मिलते हैं। आपको जो बातें इंश्योर करनी है कि आपके रिप्लाई में होनी ही होनी चाहिए वो ये है, ये CBSE जरूर देखेंगे, ये जरूर होनी चाहिए। इसके बाद में बाकी जितनी एक्स्ट्रा बातें हैं आपकी क्रिएटिविटी पे डिपेंड करती है, लिखना चाहते हो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो कोई बात नहीं। अब जल्दी से आ जाते हैं हमारे लेटर राइटिंग पे, जिसमें आ गया है हमारा लेटर टू दी एडिटर। पहले जॉब एप्लीकेशन करा देती हूँ, एग्जाम्पल उसी का है। जॉब एप्लीकेशन, भाई जॉब एप्लीकेशन की जो बात कर रहे हैं हम, बड़ा बड़ा कमाल का टॉपिक है ये। एक ही अगर आपने यहाँ पर पेटेंट बॉडी यूज कर ली उसी से आपका काम हो जाएगा, आपको और कुछ यहाँ पर ध्यान रखने की जरूरत नहीं है। तो यार जॉब एप्लीकेशन के अंदर सबसे पहले आपने क्या करना है, ये क्योंकि एक फॉर्मल लेटर है तो फॉर्मल फॉर्मेट ही यूज करना है। सबसे पहले तो सेंडर्स एड्रेस आ जाएगा जिसमें आपका एड्रेस होगा जो कि ऑलरेडी क्वेश्चन के अंदर गिवन होगा। तो एकदम बढ़िया तरीके से सबसे पहले तो आप सेंडर्स एड्रेस जो है वो यहाँ पर मेंशन कर दीजिए। उसके बाद में यहाँ पर आप क्या कीजिए, एक लाइन छोड़कर डेट डाल दीजिए। डेट के बाद में आएगा आपका रिसीवर्स एड्रेस। अब ये जो रिसीवर्स एड्रेस है ये जो है ये क्वेश्चन के अंदर मेंशन हो या ना हो, रिसीवर्स एड्रेस का ऑर्डर क्या होगा वो देख लो। रिसीवर्स एड्रेस के अंदर सबसे पहले तो आपके लिए आएगा एचआर डिपार्टमेंट, या फिर आप इसमें एचआर मैनेजर भी लिख सकते हो। इसके बाद में ऑर्गेनाइजेशन का नाम आ जाएगा, क्वेश्चन में गिवन होगा, अगर गिवन नहीं है तो एक्स वाई जी ऑर्गेनाइजेशन कर दीजिएगा। यहां पर आपका सिटी आ जाएगा और आप यहां पर छह एक्सिस बना देंगे, आपके छह के सात बन गए लगता है ये तो आपके पिन कोड के लिए। तो ये आपका एड्रेस हो जाएगा। अगर इससे इस, इसमें एड्रेस और कुछ गिवन है तो वो भी यहाँ पर फिल कर दीजिए, बट ये ऑर्डर तो आपको फॉलो करना ही करना है रिसीवर्स एड्रेस के लिए। इसके बाद में आ जाता है आपका salutation subject, I am sorry subject आ जाएगा। सब्जेक्ट के अंदर आप बता देंगे कि आप क्या कर रहे हैं, एप्लीकेशन दे रहे हैं, application for the position of.
Application for the position of, कौन सी पोजीशन के लिए अप्लाई कर रहे हैं वो बता दीजिए। सैल्यूटेशन दे दीजिए, सैल्यूटेशन के अंदर आ जाएगा सर या मैम, और फिर आ जाएगी आपकी मेन बॉडी। मेन बॉडी में आप अप्लाई करेंगे, कवर लेटर है तो आप अप्लाई करेंगे इस पोजीशन के लिए। मैं बताती हूँ कैसे अप्लाई करना है। इसके बाद में आप लाइन छोड़ेंगे, कॉम्प्लीमेंट्री क्लोज आ जाएगा, योर्स, आपका नाम आ जाएगा जो कि ऑलरेडी क्वेश्चन के अंदर गिवन है, और उसके बाद में एक लाइन छोड़कर नीचे आ जाएगा E N C L colon biodata. इसका मतलब ये है कि सर इस चिट्ठी के पीछे मैंने बायोडेटा भी चिपकाया है, प्लीज उसको भी देख लेना, ठीक है। तो यहाँ पे सब्जेक्ट, सैल्यूटेशन, योर्स, नाम, एक लाइन छोड़कर एनक्लोजर, बायोडेटा, ये हो गया आपका जॉब एप्लीकेशन का फॉर्मेट, ठीक है, ठीक है। इसके बाद में जॉब एप्लीकेशन के अंदर नए पेज से, जैसे ही एप्लीकेशन खत्म होती है, हो सकता है ये आधे पेज पे खत्म हो, नए पेज से, फ्रेश पेज से आप क्या करोगे, बीच में डालोगे रेज्यूमे या बायोडेटा का हेडिंग। चाहिए तो रेज्यूमे लिख देना, चाहिए तो बायोडेटा लिख देना। और फिर यहाँ पर चार पर्टिकुलर, चार चीजों में, चार कैटेगरीज में अपने पर्टिकुलर्स मेंशन करना शुरू करोगे। सबसे पहले तो अपनी पर्सनल डिटेल्स दोगे, फिर आप यहाँ पे अपनी कॉन्टैक्ट डिटेल्स दोगे, इसके बाद आप यहाँ पर अपना एजुकेशनल क्वालिफिकेशन दोगे, यहीं पे आप एक्सपीरियंस भी बता दोगे। इसके बाद में आप मेंशन करोगे आपका स्किल, हॉबीज, लैंग्वेजेस एक्सेट्रा, रेफरेंसेस और डेक्लेरेशन दोगे, और इसके साथ में कंप्लीट हो जाएगा आपका रेज्यूमे। ये हेडिंग डाल के ये सारे पर्टिकुलर्स के अंदर बाकी के पर्टिकुलर्स मेंशन करते चलोगे और इसी के साथ आपका जॉब एप्लीकेशन कंप्लीट हो जाएगा, है ना। अब इसके अंदर देख लेते हैं इसकी पेटेंट बॉडी कौन-कौन सी होगी। पेटेंट बॉडी में हमें क्या लिखना होता है।
हम्म, एक मिनट रुको। हम्म, ठीक है, तो ये तो मैंने आपको बता दिया कि इसका क्या फॉर्मेट है, दोनों चीज़ों के फॉर्मेट पता चल गए। चलो अब फटाफट से पेटेंट बॉडी नोट डाउन कर लो, दोनों चीज़ों की पेटेंट चीज़ें नोट डाउन कर लो, ताकि इसे तुम लोगों को इसमें टेंशन ना हो और तुम यहाँ आराम से पाँच में से पाँच लेके आ सको। ओके, तो ये जो बॉडी है यहाँ पर, ये जो मैं मेन बॉडी बता रही हूँ इसका पेटेंट बॉडी मैं आपको दे देती हूँ, और वही अगर आप याद कर लोगे तो हर एक क्वेश्चन के अंदर वो फिक्स हो जाएगा। चलो उसको नोट डाउन करते हैं। क्या हुआ कि मैंने आपकी यहाँ पर जॉब एप्लीकेशन की क्लास ली थी, तो उस क्लास के अंदर मैंने पेटेंट बॉडी लिखवाया था। फिर क्या हुआ होता है ना कि अगर मैं नई पेटेंट बॉडी में या कुछ भी इज एम आर भी इधर उधर हो जाता है ना, तो बच्चे एकदम से टेंशन में आ जाते हैं, पर मैम पिछली क्लास में तो आपने वो वाला चीज लिखाया था ना, वो सेंटेंस लिखाया था। इसके लिए वही एग्जैक्ट पेटेंट बॉडी खोलनी पड़ती है ताकि इधर से उधर कुछ नहीं हो। रट्टे मारे हुए हैं ना सबने, तो मैंने तो रट्टे मारे हुए हैं, इज एम आर इधर किधर चला गया, समझे? चलो हाँ जी, लिखना शुरू करो। In response to your advertisement, in response to your advertisement, patent body लिख लीजिए प्लीज। इन दी न्यूज़पेपर आ जाएगा।
जो भी न्यूज़पेपर क्वेश्चन के अंदर गिवन हो वही न्यूज़पेपर यहाँ पर चिपका दीजिएगा। डेटेड, फिर डेट डाल दीजिएगा जो भी डेट क्वेश्चन में गिवन हो या एडवर्टीजमेंट में गिवन हो। For the position of, position of, फिर पोस्ट डाल दीजिए यहाँ पे जो भी पोजीशन क्वेश्चन के अंदर गिवन है। इन योर, थोड़ी सी तारीफ कर देते हैं सामने वाले की, रिनाउंड ऑर्गेनाइजेशन। हाय मैं थक गई। रिनाउंड ऑर्गेनाइजेशन, कॉमा लगा दीजिए। I wish to offer my candidature, मैं चाह, मैं आपकी रिनाउंड जानी मानी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर अपना कैंडिडेचर ऑफर करना चाहती हूँ। I wish to offer my candidature. अब सुनो, मैम की ना हैंड राइटिंग बड़ी बड़ी है यहाँ पे, तो ये मत सोचना ये क्या मैम ने पूरा एक पेज में ये लिख दिया है। ये मुश्किल से दो लाइनों का इंट्रोडक्शन है तुम्हारा, डेढ़ का भी हो सकता है, ठीक है। ये सिर्फ इंट्रोडक्शन है, चाहिए तो पैराग्राफ चेंज कर लेना, चाहिए तो इसी को कंटिन्यू करके चलना। मैं पैराग्राफ चेंज कर दे रही हूँ, मेरे को अच्छा नहीं लग रहा। ओके ऑल राइट, आगे लिखोगे I have the required qualification and experience. I have the required qualification and experience. छोटे छोटे अच्छे से सेंटेंसेस बना लो। एक्सपीरियंस, फिर लिखोगे I am enclosing a copy of my biodata. I am enclosing a copy of my biodata. भाई एक कॉपी आपके लिए सबमिट कर रही हूँ, किस लिए सबमिट कर रही हूँ? फॉर योर काइंड परूजल। मैं चाहती हूँ कि आप एक बार मेरे बायोडेटा को देखें। For your kind perusal and consideration. ये भी तो चाहती हूँ कि प्लीज कंसिडर भी कर लो देख के। कंसिडरेशन, फुल स्टॉप। अब यहाँ पर हम सीधा सीधा बात कर लिया, इतना बोल दिया, तो अब चाहते हैं कि यार सामने वाला थोड़ा हमें इंटरव्यू के लिए भी बुला ले तो बात बने कुछ। तो चलो फिर आगे ये भी लिख देते हैं, I am also available, I am also available for an interview, मैं इंटरव्यू के लिए अवेलेबल हूँ ऑन एनी डे, किसी भी दिन बुला लो, खाली बैठी हूँ मैं तो। Any day of your convenience, नहीं आप मेरे को बुलाओ, आपकी कन्वीनियंस के हिसाब से बुलाओ यार, फुल स्टॉप। अच्छा अब थोड़ा सा, थोड़ा सा बटरिंग करनी पड़ेगी ना, कि आप मेरे को मौका दोगे तो मैं तो ऐसा काम करूंगी ना, ऐसा काम करूंगी, तो वो भी बताना पड़ेगा, वो भी लिख लो। If given a chance, मैं दूसरे पेज पे लिख रही हूँ, तुम कंटिन्यू करना, ठीक है। If given a chance, एक मौका अगर मुझे मिल जाए, to serve your organisation, to serve your, your नहीं लिखा ना इसमें, द लिखा है, चलो द ही लिख देती हूँ, बच्चे बिगड़ जाएंगे। टू सर्व द ऑर्गेनाइजेशन, अगर चांस मिला तो क्या करूंगी? I assure you, I assure you that कि मैं एकदम पूरी तन्मयता से काम करूंगी। I shall work with utmost sincerity and dedication, full sincerity और डेडिकेशन के साथ काम करूंगी। With utmost sincerity and dedication, full stop. Up to your satisfaction भी लिख देती हूँ यार, up to your satisfaction, full stop, thank you. समझे कि नहीं? ये आपके जॉब एप्लीकेशन का पेटेंट बॉडी। जॉब एप्लीकेशन में सबसे पहले तुमने क्या किया, सेंडर्स एड्रेस लिखा, और एक इधर चला गया, डेट डाला, रिसीवर्स एड्रेस में HR department, organisation name, city आ गया, सब्जेक्ट लिखा application for the position of dash, वो जो पोजीशन है फिल कर देना, सैल्यूटेशन लिखा, सैल्यूटेशन लिखते ही बॉडी पे आओगे, in response to your advertisement in the, जो क्वेश्चन में न्यूज़पेपर लिखा हो वो न्यूज़पेपर लिख देना, जो क्वेश्चन में डेट डली हुई हो डेट डाल देना, for the position of question में जो पोजीशन हो पोजीशन लिख देना। बस ये तीन बातें क्वेश्चन से कॉपी करनी है, इतना तो कर लोगे, कर लोगे कि नहीं?
हाँ, फिर इसके बाद सीधा लिखोगे, यहाँ से कंटिन्यू करना है, जो रट्टा मार के गई हो सीधा वो लिख देना। In your renowned organization, I wish to offer my candidature. I have the required qualification and experience. I am enclosing a copy of my biodata for your kind perusal and consideration. I am also available for an interview at any day of your convenience. If given a chance to serve your, uh, organization, I assure you that I shall work with utmost sincerity and dedication up to your satisfaction. Thank you. ठीक है, ओके, कर लेंगे इतना तो ये इसके साथ में आपका कवर लेटर खत्म हो जाएगा। अब बात कर लेते हैं हमारे बायोडेटा की। ये जो बायोडेटा में मैंने पांच बातें आपको बताई है लिखने के लिए, ये भी लिख देती हूँ, आपको याद करा देती हूँ, वही बातें लिख कर आ जाना। ये पांच चीजें जरूर चेक करेगा CBSE. इन पांच चीजों में क्या-क्या आएगा मैं वो भी बता देती हूँ। एक्सपीरियंस मेंशन कर सकते हैं मेरी जान, बिल्कुल कर सकते हैं। चलो बायोडेटा लिखो, एक मिनट पानी पी लेते हैं। वेट्स, वर्ड लिमिट क्या है लेटर की? 120 से 150 वर्ड्स। थैंक यू भी होगा। लेटर को बॉक्स में नहीं डालना है, लेटर एक से ज्यादा पेज में जाता है, आधे आधे बॉक्स बनाओगे या हवा में टंगे हुए? हाँ, 120 वर्ड्स बॉडी और बायोडेटा मिला के जॉब एप्लीकेशन में बड़ा घपला है, क्या क्या मिला के वो 100-150 वर्ड्स कर रहे हैं उसका कोई फर्क नहीं पड़ता। मैंने जो आपको बॉडी बताई है उसके अंदर, मैंने जो बॉडी बताई है आपको उसके अंदर वो सारी बातें मेंशन्ड है जो CBSE चाहता है कि आपके बा-, इसमें कवर लेटर में मेंशन होनी चाहिए, तो ये सब लिखना ही लिखना है। चलो एक बार बायोडेटा भी लिख लेते हैं, फटाफट से बता देती हूँ क्या क्या मेंशन करना है, क्या क्या चीजें याद करके जानी है। ये 5 नंबर पक्के कर लेते हैं जल्दी से।
लिखना शुरू करो। सबसे पहले बायोडेटा हेडिंग डालोगे सबसे बीच में। इसके बाद में पर्टिकुलर्स लिखोगे, name, mother's name, father's name, date of birth, date of birth, age या फिर एज जो भी हो, मैरिटल स्टेटस, शादीशुदा हो कि नहीं हो, और नेशनैलिटी। ये तो हो गई आपकी सारी पर्सनल डिटेल्स। फिर कॉन्टैक्ट डिटेल्स डालना शुरू करोगे, phone number, email ID, permanent address, current address. अब आ जाएगा, ये हो गया आपका कॉन्टैक्ट डिटेल। तो एजुकेशन क्वालिफिकेशन, एजुकेशन क्वालिफिकेशन के लिए हमेशा टेबल बनाओगे। टेबल में लिखोगे एग्जाम या फिर डिग्री, बोर्ड या यूनिवर्सिटी, ईयर आ जाएगा और परसेंटेज। टेबल बना के और इसके नीचे आएगा आपका क्लास 10, class 12, अंडर ग्रेजुएशन, एक मिनट, अंडर ग्रेजुएशन, पोस्ट ग्रेजुएशन, ये लो, ठीक है। बिना टेबल के लिखा तो नंबर कट जाएंगे, ये याद रखना है ना, तो टेबल के बिना नहीं लिखना है ये। तो एजुकेशन क्वालिफिकेशन हो गई, फिर आ जाएगा एक्सपीरियंस। एक्सपीरियंस पे या तो साफ साफ मेंशन कर दोगे इतने साल का एक्सपीरियंस है, जयराम जी की बात खत्म, ठीक है। अगर मेंशन नहीं करना चाहते हो, पूरा बताना चाहते हो कैसे कैसे कितना एक्सपीरियंस है और वो सब कुछ, तो फिर यहाँ पर सब मेंशन करना पड़ेगा। पोजीशन मेंशन करो, ठीक है। अगर यहाँ पे सीधा सीधा लिखना चाहो तो लिख दो five years of experience, ten years of experience, जो भी पूछा है। नहीं तो पोजीशन मेंशन करते जाओगे, ऑर्गेनाइजेशन मेंशन करते जाओगे, ईयर मेंशन करते जाओगे और पूरा एक्सपीरियंस हिस्ट्री बताते जाओगे। दो साल यहाँ काम किया, तीन साल यहाँ काम किया, चार साल यहाँ काम किया, ऐसा करके, ठीक है। इसके बाद में आप आ जाओगे यहाँ पे स्किल्स बता दो अपने, कोई अचीवमेंट्स है अचीवमेंट्स बता दो, लैंग्वेजेस बता दो, क्या लैंग्वेजेस आती हैं आपको, ठीक है। ये कुछ ऐसी चीजें आप बताना चाहो, अगर भूल भी गए तो इतनी कोई दिक्कत नहीं है, नंबर नहीं कटेंगे, बाकी चीजों के कटेंगे। नेक्स्ट, मैं यहाँ पर नेक्स्ट पेज पे जा रही हूँ, आपको जाने की जरूरत नहीं है, जगह है तो वहीं पे लिखोगे रेफरेंसेस। बच्चों रेफरेंसेस का मतलब क्या होता है? रेफरेंसेस का मतलब होता है कि अगर सामने वाला मेरी पूछताछ करने के लिए और दो लोगों से बात करना चाहता है तो वो कर सकता है, और दो लोग मैं ही प्रोवाइड कर दूंगी इनको, ठीक है। तो इसमें मैं क्या करूंगी, रेफरेंस नंबर वन में नाम दे दूंगी, मैं बता दूंगी कि इस बंदे का मेरे साथ क्या रिलेशन था या है, और कॉन्टैक्ट। जैसे कोई नाम दे दिया, लिख दिया एक्स एम्प्लॉयर और फिर कॉन्टैक्ट दे दिया। एक और नाम मेंशन कर दूंगी, मान लो वो मेरा प्रोफेसर था तो फिर मैंने बता दिया यहाँ पे ये रिलेशन क्या है कि प्रोफेसर और आ गया कॉन्टैक्ट। ये लो भाई, मेरे, मेरे जो रेफरेंसेस है वो पूरे हो गए।
डन है। अब इसके बाद में मेरे को हेडिंग डालनी पड़ेगी डिक्लेरेशन, और मैं डिक्लेयर कर दूंगी। क्या डिक्लेयर करूंगी? मैंने जो बातें यहाँ पर बताई है वो सारी की सारी सच है जितना मुझे पता है, और मैं साइन कर दूंगी, है ना, क्योंकि अपनी मर्जी से ऐसे तो मैं इंजीनियर नहीं हूँ, मैं इंजीनियर लिख दूं तो फिर वो तो कोई मानी मान्य थोड़ी होगी, है ना। तो यहाँ पर मैं साइन कर दूंगी कि भाई मैंने जो भी बताया वो सब सच बताया है ना, और उसके लिए मेरे पास प्रूफ्स भी हैं। तो मैं लिखूंगी I hereby declare that aforementioned, aforementioned particulars are, particulars are correct to the best of my knowledge, are correct to the best of my knowledge. अब यहाँ पर मैंने ये बता दिया, मेरा ये डेटा जो है ये अपडेटेड होना चाहिए, इसीलिए मैं नीचे डेट डाल दूंगी आज की, जिस दिन ये बना रही हूँ, और इधर सिग्नेचर कर दूंगी कि भाई जो भी लिखा है एकदम सच लिखा है, सच के सिवा कुछ नहीं लिखा है। That's it, ये लो। इसके साथ में आपके बायोडेटा का भी जो पेटेंट बॉडी था वो मैंने कंप्लीट कर दिया है। तो आपका बायोडेटा और आपके जॉब एप्लीकेशन का पेटेंट बॉडी मैंने आपको लिखा दिया है। सिर्फ ये चीज़ें रट के आपको पूरे नंबर यहाँ पर मिल जाएंगे। जॉब एप्लीकेशन इसके साथ हो गया है डन। एक एग्जाम्पल देख लो सामने, एग्जाम्पल देखना एक। C forty Ashok Vihar, New Delhi, twentieth March twenty X X, the manager Books Galore, Nehru Place, New Delhi. Subject, application for the post of editor. Sir, ma'am, in response to your advertisement in the Times of India dated da, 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 requiring editors for the children's magazine, I offer myself as a candidate for the same. I am a recent graduate of High Horizon School, uh, with 92%. I possess excellent command over English language. I believe that books have the power to shape society and inspire change, and I am eager to be part of a team that is dedicated to this mission. I hope these factors make me a suitable candidate for the job. If selected, I shall certainly prove myself worthy of the post. I am available for an interview at any time according to your suitability. I am attaching my resume along with this letter for your perusal. Thanking you, yours faithfully, Sheena Singh. ये thanking you और yours faithfully के बीच में मैं एंटर दबाना भूल गई थी, तो आप ये मत सोचना कि ये दोनों सेम लाइन में कैसे आ गए।
ठीक है, हो गया जॉब एप्लीकेशन डन। किसी को कोई शक? सिग्नेचर में कोई भी कीड़े मकोड़े कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। ओके चलो कंप्लीट। आ जाते हैं नेक्स्ट टॉपिक पे, वो है लेटर टू द एडिटर। एक मिनट दे दीजिए मुझे, मेरे पास एक लेटर टू द एडिटर का आ, वो मैं आपके साथ शेयर कर देती हूँ, टाइम बच जाएगा आपका। Letter to the editor, letter to the editor देख लो यार। लेटर टू द एडिटर में क्या क्या चीज़ों का ध्यान रखना है। सबसे पहले लेटर टू द एडिटर एक फॉर्मल लेटर होता है, न्यूज़पेपर या मैगजीन्स के लिए लिखा जाता है। जो भी क्वेश्चंस आपसे यहाँ पर पूछे जाएंगे वो सोशल कंसर्न्स के अराउंड पूछे जाएंगे। एक चीज का जो सबसे ज्यादा ध्यान रखना है वो ये है कि एडिटर का काम है लेटर को पब्लिश करना, ताकि इसे अथॉरिटीज का अटेंशन वो ग्रैब कर सके। एडिटर खुद खुरपी लेकर आपके लिए ना तो पौधे उगा सकता है और ना ही खुद सीमेंट लगा के गड्ढे भर सकता है। तो आप इस पे बिल्कुल भी बरसिएगा मत, ये सिर्फ और सिर्फ आपकी मदद कर सकता है इस लेटर को आपके अपने न्यूज़पेपर के अंदर पब्लिश करके। ठीक है, ये बात हमें ध्यान रखनी है। आगे देखो, अब यहाँ पर आपको ये पूरा का पूरा साइकिल अच्छे से समझना चाहिए कि आप एक कंसर्न्ड सिटीजन हैं, आप एडिटर को थ्रू द लेटर अपनी प्रॉब्लम बता रहे हैं, एडिटर इस प्रॉब्लम को न्यूज़पेपर में पब्लिश करेगा, ये कंसर्न्ड अथॉरिटी के पास जाएगी और कंसर्न्ड अथॉरिटी फिर इस प्रॉब्लम को सॉल्व करेगी। जब ये बात आपको पता चल जाती है तो लेटर की टोन आपकी बदल जाती है। नहीं तो आधे से ज्यादा बच्चों के number letter to the editor में इसलिए कटते हैं क्योंकि ये उन्हें नहीं पता होता।
ठीक है, अब जब आपको ये पता चल गया है तो एक बार जरा फॉर्मेट पे और मार्किंग स्कीम पे गौर खाएंगे। फॉर्मेट मार्किंग स्कीम देखेंगे, पांच नंबर का लेटर टू द एडिटर है, एक नंबर फॉर्मेट का है, तीन नंबर कंटेंट के है, एक नंबर आपका एक्सप्रेशन का है। एक्सप्रेशन के अंदर आपका फ्लो, वर्ड लिमिट, ग्रामर और स्पेलिंग चेक किया जाएगा। अगर फॉर्मेट की बात करते हैं तो शुरुआत होगी हमारे सेंडर्स एड्रेस से। हम यहाँ पर लाइन छोड़ देंगे। याद रखना सेंडर्स एड्रेस के अंदर पिन कोड लिखना या फिर पिन कोड लिखना अपने आप में ऑप्शनल है। मैं हमेशा इसके लिए पिन कोड सजेस्ट करती हूँ क्योंकि वो एड्रेस को ज्यादा मीनिंगफुल बनाता है। तो हमने सेंडर्स एड्रेस लिखा, लाइन छोड़ी, डेट लिखा, डेट, डेट, मंथ और ईयर के फॉर्मेट में लिखेंगे। फिर हम लाइन छोड़ेंगे और लाइन छोड़कर आ जाएगा आपका रिसीवर्स एड्रेस। रिसीवर्स एड्रेस में the editor आएगा, जो भी न्यूज़पेपर का नाम गिवन हो वो न्यूज़पेपर आ जाएगा, सिटी और स्टेट आ जाएगा और छह एक्सेस आ जाएंगे जो पिन कोड को डिनोट करेंगे। फिर हम लाइन छोड़ेंगे, आ जाएंगे सब्जेक्ट पे। सब्जेक्ट हम चार से पांच वर्ड्स के अंदर लिख सकते हैं और हमारा काम हो जाएगा। हमारे बॉडी, हमारे लेटर की अपर बॉडी इसके साथ हो जाएगी कंप्लीट। अब इसके बाद में आता है आपका सैल्यूटेशन। इसमें आप या तो सर डाल देंगे या फिर आप डियर एडिटर डालेंगे। डियर सर नहीं आएगा, या तो सर या डियर एडिटर। फिर आ जाएगा आपका मेन बॉडी, जिसके अंदर पहले आएगा इंट्रोडक्शन, फिर आप पैराग्राफ चेंज करोगे, फिर आएगा डिटेल, फिर आप पैराग्राफ चेंज करोगे, कंक्लूजन, thank you, और आप छोड़ दोगे लाइन। इसके बाद में आप डालोगे या तो your sincerely, faithfully, truly, आप इनमें से कुछ भी लिख सकते हो। आपका पूरा नाम जो कि क्वेश्चन के अंदर ऑलरेडी गिवन होगा और डेजिग्नेशन जो क्वेश्चन के अंदर गिवन हो तभी लिखना है, नहीं तो नहीं लिखना है। ये तो हो गया आपके लेटर टू द एडिटर का फॉर्मेट। अब बात कर लेते हैं कि लेटर टू द एडिटर के कंटेंट में हमें क्या-क्या लिखना होता है। तो कंटेंट की बात करें तो आप लेटर टू द एडिटर को ऐसे शुरू कर सकते हो। सबसे पहले आप अपना इंट्रोडक्शन यहां पर बताओगे, इंट्रोडक्शन वाला पैराग्राफ से शुरुआत करोगे जिसमें लिखोगे through the columns of your esteemed newspaper I would like to draw the attention of the concerned authorities या फिर जनरल पब्लिक टुवर्ड्स, और फिर आप यहां पर प्रॉब्लम बता दोगे जो कि क्वेश्चन के अंदर गिवन है। आपको यहाँ पे एक और शब्द भी ऐड करने की जरूरत नहीं है, सिर्फ इतना मेंशन कर देना है कि through the column of your esteemed newspaper, आपके एस्टीम न्यूज़पेपर के कॉलम्स के द्वारा मैं चाहता हूं कि कंसर्न्ड अथॉरिटीज या जनरल पब्लिक का अटेंशन इस प्रॉब्लम के टुवर्ड्स आए जो क्वेश्चन में गिवन होगी। डिट्टो क्वेश्चन से चिपका देना, मैं अभी एग्जाम्पल भी दे दूंगी। फिर इसके बाद में आपने क्या करना है, आपने डाल देना है डिटेल। अब डिटेल के अंदर आप प्रॉब्लम बता सकते हो, इंस्टेंसेस के साथ में आप बता सकते हो कि भाई ऐसे ऐसे ये प्रॉब्लम हो रही है। आप बता सकते हो कि भाई इस प्रॉब्लम की वजह से क्या-क्या इश्यूज हम लोग फेस कर रहे हैं, तो सारे इश्यूज आपने बता दिए। आप बता देते हो, बता दोगे यहाँ पे कि आपके क्या सजेशंस है इस मामले में, आपके पास कोई सोल्यूशंस है क्या, आप कोई होप या कोई उम्मीद रखते हो क्या। अब यार आप ना सीधा कोई प्रॉब्लम हो गई तो सीधा तो लेटर टू द एडिटर को, मतलब एडिटर, एडिटर को लेटर नहीं लिखोगे ना। अगर कोई प्रॉब्लम हुई है तो सबसे पहले अथॉरिटीज के पास जाओगे। अब अथॉरिटीज आपकी बात नहीं सुन रहे तब जाकर आप लेटर लिखोगे एडिटर को, और फिर जाकर वो अथॉरिटीज को कहीं ना कहीं फिर से दिखेगा। तो ये भी मेंशन कर देना कि यार मेरी ये जो प्रॉब्लम है इसको अथॉरिटीज इग्नोर कर चुके हैं और इसीलिए मैं ये चिट्ठी लिख रहा हूँ। अब कंक्लूजन इससे जुड़ता हुआ आ जाएगा। I believe that highlighting this problem or concern or issue through your newspaper would bring it to the attention of the authorities or general public so that, और फिर आपका जो एक्सपेक्टेशन है वो एक्सपेक्टेशन लिख दो, आ जाएगा thank you. इससे क्या होगा, आपके तीनों पैराग्राफ एक दूसरे के साथ कनेक्टेड होंगे। जैसे पहले वाला जो पैराग्राफ है थ्रू द कॉलम, आपने यहाँ प्रॉब्लम बताया, अब प्रॉब्लम बताया तो डिटेल वाले पैराग्राफ में प्रॉब्लम से ही शुरू कर दिया, प्रॉब्लम को एक्सप्लेन किया इंस्टेंसेस के साथ में। यहाँ पे आपने इसका एंड कैसे किया कि अथॉरिटीज ने इग्नोर किया, तो अगले वाले पैराग्राफ को इसी बात से शुरू कर दिया कि क्योंकि अथॉरिटीज ने इग्नोर किया, आपको ये चिट्ठी इसलिए लिख रहा हूं ताकि आप जब इसे न्यूज़पेपर में छापोगे तो अथॉरिटीज फिर से इस पे ध्यान देंगे। ठीक है, अगर मान लो ये क्वेश्चन आपके पेपर में आता है और आप इसको आंसर करते हो और इसी तरीके से आंसर करते हो जैसे मैंने आपको बताया, तो आंसर कैसा दिखेगा देखो। ठीक है, एक बार देखना इधर। 12 रोशन कॉलोनी अलमपुर, छह एक्सेस आ गए, 13 जनवरी आ गया, मैंने डाल दिया the editor Modern Times Alampur और उसके बाद में छह एक्सेस आ गए। सब्जेक्ट डाल दिया need of effective measures for the safety of the elderly, इसके बाद में सैल्यूटेशन डाला डियर एडिटर। अब देखो एग्जैक्टली वही चीज फॉलो करती जा रही हूँ जो अभी आपको बताई है और इसको लिख दिया है। Through the column of your esteemed newspaper, I would like to draw the attention of the concerned authority towards the murders of two elderly people that recently took place in our area. This recent incident has shocked the residents to, uh, of the area to the core. The couple lived alone as their children lived in Mumbai. These murderers, uh, murderers were tracking their activities for many days in order to rob them. There are many elderly couples who live alone in this part of the area. After these incidences, it has become very dangerous and risky to leave our elderly even, uh, for work in the same city. We are extremely scared for the safety of our loved ones. The police are not taking adequate steps to ensure our safety even after repeated instances of robbery and murders in our area. अब ये मैंने बता दिया है कि कैसे इग्नोर कर दिया है मेरी बात को पुलिस ने, और इसीलिए मैंने ये क्यों लिखा है, नीचे फिर मैं आगे कंटिन्यू करके लिखूंगी। I believe that highlighting this issue through your newspaper would bring it to the attention of the concerned authorities so that, अब मैंने एक्सपेक्टेशन बता दी, they can take appropriate action at the earliest to ensure safety of our elderly. Thank you, yours truly, Sangeeta. ठीक है, तो ये आपका आ गया कंटेंट। किस तरीके से आपका कंटेंट आएगा, आपने अगर ये, ये चीज इंश्योर कर दी, आपको ये चीज ध्यान रह गई, तो ऐसे में आपने एक्सप्रेशन के लिए सिर्फ इन बातों का ध्यान रखना है, जिसमें आ गया आपका इंट्रोडक्शन, डिटेल, कंक्लूजन, 120 से 150 वर्ड्स में इसे लिखना है। कंटेंट आपका लॉजिकली अरेंज होना चाहिए, ग्रामर और स्पेलिंग में एरर नहीं होना चाहिए, एक नंबर आपका एक्सप्रेशन का भी पक्का।
अब आप खुद सेलेक्ट कर सकते हो कि आपको जॉब एप्लीकेशन करनी है या फिर लेटर टू दी एडिटर करना है। आप जो भी सेलेक्ट करते हो ये याद रखना कि जो आपको मार्क्स चाहिए ना उनके लिए सारी चीजें डिवाइडेड है, स्टेप्स डिवाइडेड है। फॉर्मेट में गलती नहीं होनी चाहिए, कंटेंट में गलती नहीं होनी चाहिए, ग्रामर और स्पेलिंग में गलती नहीं होनी चाहिए। जॉब एप्लीकेशन भी रट के गए पर ग्रामर और स्पेलिंग में गलती कर दी तो नंबर वहां पर भी घटेगा, है ना। तो आप जो भी डिसाइड करो इस चीज का थोड़ा सा ध्यान रखोगे। चलो इसी बात पे आ जाते हैं हमारी नेक्स्ट, न, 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 हाँ हमारी नेक्स्ट टॉपिक पे, आर्टिकल राइटिंग। आर्टिकल लॉन्ग कंपोजिशन में आता है, पांच नंबर के लिए पूछा जाता है, एक सौ बीस से डेढ़ सौ वर्ड्स आपको यहाँ लिखने होते हैं। और आपको ये भी बता देती हूँ कि यहाँ पर हिंट्स हमेशा मौजूद होते हैं, आर्टिकल और रिपोर्ट्स के अंदर आपको हिंट्स यहाँ देखने को मिलेंगे। आर्टिकल राइटिंग में पांच नंबर आपको फॉर्मेट, कंटेंट और एक्सप्रेशन के मिलते हैं। एक्सप्रेशन में फ्लो, ग्रामर, स्पेलिंग और वर्ड लिमिट देखी जाती है, ठीक है, तो ये आपको ध्यान रखना है। आर्टिकल राइटिंग का फॉर्मेट कुछ इस प्रकार है। सबसे पहले आप यहाँ पर टाइटल और हेडिंग डालोगे। ये टाइटल और हेडिंग आप क्वेश्चन पढ़ के चूज करोगे। In fact write an article on के बाद में जो लिखा हुआ होगा वही आपकी टाइटल और हेडिंग भी होती है, तो वहां से आप इसे सेलेक्ट कर सकते हो। इसके बाद में इसके जस्ट नीचे आएगा बाय, बाय लगा के आप यहाँ पर कोलन लगाओगे और राइटर का नाम लिख दोगे। फिर आ जाएगी आपकी मेन बॉडी और यहीं पे आपका फॉर्मेट हो जाएगा खत्म, ठीक है। अब मेन बॉडी को आपको तीन पार्ट्स में डिवाइड करना है कंटेंट के लिए, इंट्रोडक्शन, डिटेल और कंक्लूजन। बच्चों इंट्रोडक्शन के अंदर आपको जो भी टॉपिक दिया है जिस पे आर्टिकल लिखना है उस टॉपिक को आप इंट्रोड्यूस करोगे, क्योंकि वही आपका थीम है। आप इसको इंट्रोड्यूस कर सकते हो किसी कोट से, किसी स्टेटमेंट से, कोई फैक्ट से, कोई क्वेश्चन पूछ के। तो आप इंट्रोडक्शन यहां पर कैसे भी कर सकते हो या फिर नॉर्मली जैसे आप अभी तक करते आए हो वैसे भी कर सकते हो। बट याद रखना कि इंट्रोडक्शन से सीधा डिटेल में मत जंप करना। डिटेल में जो लिखना चाहते हो उसे थोड़ा बहुत पहले इंट्रोडक्शन में डालना, ताकि इसे एक फ्लो मेंटेन रहे जब पैराग्राफ चेंज हो। इसी को हम मिनी डिटेल कहते हैं। इसके बाद डिटेल वाले सेक्शन में आप advantages, disadvantages, pros, cons, causes, effects ये सब बना सकते हो। याद रखो कि किसी को भी बहुत सारे पॉइंट्स आर्टिकल राइटिंग में याद आते नहीं हैं।
अगर आपको डिटेल सेक्शन में तीन पॉइंट्स भी याद आ रहे हैं तो बहुत है। उन तीन पॉइंट्स में ही एडवांटेजेस, डिसएडवांटेजेस, इनफैक्ट आप रियल लाइफ एग्जाम्पल और स्टोरीज भी ऐड कर सकते हो, उसी से आपके वो तीन पॉइंट बड़े हो जाएंगे। आपको बस यही करना है, क्योंकि यहां पर आर्टिकल के अंदर आपका डेवलपमेंट ही देखा जाता है आइडिया का। हिंट्स तो आर्टिकल राइटिंग के अंदर CBSE भी दे देता है। फिर आप यहां पर कंक्लूजन करने से पहले, इससे पहले कि आप अपने आर्टिकल को खत्म करो, कोशिश करो कि डिटेल में आप वो हिंट दे दो कि भाई मैं आर्टिकल अब खत्म करने वाली हूँ। इसी को हम कहते हैं मिनी कंक्लूजन। इससे फ्लो टूटता नहीं है। फिर कंक्लूजन में आ जाएगा थीम। फिर से आप कहीं ना कहीं इसको और इसको ज्वाइन करने की कोशिश करोगे। हमेशा याद रखो, एक अच्छा आर्टिकल वही है जिसके अंदर अगर इंट्रोडक्शन को, इंट्रोडक्शन के जस्ट बाद कंक्लूजन को पढ़ा जाए तो एक फ्लो नजर आए। क्योंकि अगर इंट्रोडक्शन के जस्ट बाद कंक्लूजन को पढ़ा जाता है तो ये चीज समझ में आ जाती है कि आपने बड़े बारीकी से आर्टिकल को, आर्टिकल के लॉजिक को समझा है और उसको बड़े लॉजिकली लिखा है। अगर इंट्रोडक्शन किसी भी दिशा में जा रहा है, कंक्लूजन किसी भी दिशा में जा रहा है, तो फिर नंबर कट जाएंगे। क्योंकि कंक्लूजन का मतलब ही ये होता है कि जो बात मैंने शुरू करी थी उसे मैं ये सारी बातें समझा के अब खत्म कर रहा हूं। आप यहां पर आंसर कर सकते हो कि आखिरकार आपने ये आर्टिकल क्यों लिखा। आप चाहिए तो सब कुछ जो आपने बताया उसे समअप कर सकते हो या किसी कोटेशन या स्टेटमेंट के साथ भी इसे कंक्लूड कर सकते हो। आर्टिकल लिखने के लिए कुछ स्टेप्स को फॉलो करना जरूरी है। सबसे पहले आपको क्वेश्चन एकदम अच्छे से पढ़ना चाहिए ताकि आपको पता चले कि वहां क्या वर्ड्स या क्या फ्रेजेस मेंशन्ड है। इसके बाद आपको सोचना चाहिए हिंट्स के बेसिस पे कि क्या-क्या आप इसके अंदर लिखोगे। आपने जो भी सोचा उसे इंट्रोडक्शन, डिटेल और कंक्लूजन में ऑर्गेनाइज करना चाहिए और फिर लिखना शुरू कर देना चाहिए। याद रखो, लिखने के बाद में भी आपको एक बार आर्टिकल पढ़ के जरूर देखना चाहिए ताकि कोई भी अगर गलती हो तो अभी पकड़ में आ जाए, क्योंकि अगर बाद में पकड़ में आई तो टीचर ज्यादा नंबर काटेगा। इसके साथ में मैं आपको एक और टिप यहाँ पर देना चाहूंगी आर्टिकल राइटिंग में, वो ये है कि हमेशा जब भी आप अपने आइडियाज को लिखना चाहते हो तो अपने बेस्ट आइडियाज को इंट्रोडक्शन में और अपने बेस्ट आइडियाज को कंक्लूजन में जरूर डालो। एज अ टीचर मैं जब बच्चों की कॉपी चेक करती हूँ तब मैं भी पहले की कुछ लाइंस को बहुत अच्छे से पढ़ती हूँ, क्योंकि वहीं से मुझे पता चल जाता है कि बच्चे ने बाकी के डेढ़ सौ वर्ड्स कैसे लिखे होंगे। इसीलिए अपना इंट्रोडक्शन बहुत अच्छा बनाओ, अच्छे अच्छे आइडियाज पहले इंट्रोडक्शन में डालो और अच्छे अच्छे आइडियाज कंक्लूजन में भी डालो, क्योंकि कोई भी टीचर की यही टेंडेंसी होती है कि पहले वो इंट्रोडक्शन और फिर कंक्लूजन चेक करता है। बीच में आप अपने एवरेज आइडियाज या ऐसे आइडियाज जिन्हें बहुत एग्जाम्पल्स या फैक्ट्स की मदद से डेवलप करना पड़ेगा उन्हें डाल सकते हो और इसी से आपका फाइनल ड्राफ्ट रेडी हो जाएगा। याद रखना कि एक बार ग्रामर और स्पेलिंग को जरूर चेक करना, नहीं तो यहाँ पर नंबर कट जाएंगे।
आर्टिकल जब इन सारी चीजों को ध्यान में रखकर बनाओगे तो कुछ इस प्रकार दिखेगा। एक एग्जाम्पल भी दे देती हूँ, जस्ट अ मिनट, ये रहा। चलो साथ में रीड करते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ पर क्या किया, अपना हेडिंग डाल दिया। यहाँ पर सबसे बड़ी गलती क्या है, सबसे बड़ी गलती है कि हमने यहाँ पर बायलाइन नहीं लिखी है। याद रखो अगर नाम, नाम नहीं भी गिवन है तब भी बायलाइन हमेशा लिखनी है। लिखेंगे, listening isn't just about hearing words, it's about truly comprehending what someone is saying. Active listening includes responses that demonstrate that you understand what the other person is trying to tell you about his or her experience. Imagine if everyone just spoke, but no one listened. We'd miss out on so many ideas and viewpoints. अब मैंने पैराग्राफ चेंज किया है क्योंकि हम डिटेल्स पे आ रहे हैं। The development of a supportive environment is one of the beautiful results of active listening. Trust is developed when people feel heard and recognized. The basis of enduring relationships is this trust. Non-verbal signs like nodding, changing facial expressions, and sitting straight show that you are paying attention to what is being spoken. These indications show that you are interested in what the other person has to say. अब conclude करेंगे। So let's begin to actively listen, not just for our own benefit, but also for the benefit of the entire community. All right? तो यहाँ पे आप ध्यान रखेंगे कि यहाँ बाईलाइन मिसिंग है, पर एग्जाम में ऐसा नहीं होना चाहिए। अगर नाम गिवन नहीं भी है तो एक्स वाई जी मेंशन करेंगे, यहाँ पे बाय लिखेंगे और एक्स वाई जी मेंशन करेंगे, पर कभी भी इसे छोड़ेंगे नहीं। ठीक है, आर्टिकल राइटिंग समझा, चमका क्या है ना। चलो आ जाओ रिपोर्ट राइटिंग पे, आखिरी टॉपिक है। रिपोर्ट राइटिंग भी आर्टिकल राइटिंग की तरह पांच नंबर में पूछा जाता है और एक, एक सौ बीस से लेकर डेढ़ सौ वर्ड्स में आप इसे लिख सकते हो, यही इसकी वर्ड लिमिट होती है। याद रखो कि इसकी मार्किंग स्कीम भी वैसी ही है, एक नंबर फॉर्मेट का, तीन नंबर कंटेंट के और एक नंबर एक्सप्रेशन का मिलता है, जिसमें आपका फ्लो देखा जाता है। एक सौ बीस से डेढ़ सौ वर्ड्स में आपने कैसे कोहेरेंटली सब कुछ लिखा है वो देखा जाता है। ये देखा जाता है कि आपकी ग्रामर तो एक्यूरेट है ना, इन एडिशन टू that कोई स्पेलिंग एरर्स तो नहीं है, ये भी चेक किया जाता है। बच्चों यहाँ पे दो तरीके की रिपोर्ट्स लिखी जा सकती हैं। पहला न्यूज़पेपर रिपोर्ट। न्यूज़पेपर के लिए लिखी जाने वाली रिपोर्ट में सबसे पहले आप हेडलाइन लिखते हो, उसके नीचे बाय लिखकर कोलन लगाकर रिपोर्टर का नाम लिखते हो, आप यहाँ पर अपने मार्जिन से लगकर प्लेस और डेट लिखते हो एंड फिर आती है आपकी मेन बॉडी जिसमें इंट्रोडक्शन, डिटेल और कंक्लूजन लिखा होता है। ऐसे ही मैगजीन के लिए भी रिपोर्ट लिखी जाती है, बट इसमें फॉर्मेट में स्लाइट चेंज है। यहाँ पर आप पहले हेडलाइन लिखते हो, फिर बाय लिखकर रिपोर्टर का नाम लिखते हो, इसके बाद इंट्रोडक्शन, डिटेल और कंक्लूजन आता है। जैसे यहाँ पर प्लेस और डेट आती है, यहाँ पर प्लेस और डेट नहीं आती है। ऑल राइट, अब बात कर लेते हैं कि रिपोर्ट कितने टाइप्स की होती है, यानी कैसे कैसे क्वेश्चंस मुझसे पूछे जा सकते हैं और उनमें मुझे क्या-क्या लिखना होता है। अगर आपसे रिपोर्ट में क्वेश्चन पूछे robbery, accident, calamity, disease outbreak या सिविक प्रॉब्लम के बारे में, तो आप सबसे पहले कैची हेडलाइन और बायलाइन लिखेंगे, इंट्रोडक्शन डालेंगे, रीजंस देंगे कि आखिरकार ये जो अनहोनी है ये क्यों हुई, डिटेल्स देंगे कि क्या हुआ, कब हुआ, कहाँ हुआ, कौन-कौन लोग इन्वॉल्व थे, क्यों हुआ और कैसे हुआ। इसके बाद में आप आई विटनेस के बारे में बताएंगे कि क्या कोई चश्मदीद गवाह है या लोगों ने क्या एक्सपीरियंस किया, कोई कैजुअलिटीज यानी मौतें हुई हैं, कोई डैमेज हुआ है क्या, अथॉरिटीज ने इसके लिए क्या एक्शन लिया, इसके बाद जो लोग सफर कर गए उनको क्या रिलीफ मेजर्स, उनके लिए क्या रिलीफ मेजर्स लिए गए, कॉम्पनसेशन दिया गया, खाने पीने की व्यवस्था की गई है ना, वो सब। एंड फाइनली कंक्लूजन और कमेंट्स आ जाएगा। अगर यही रिपोर्ट कल्चरल या स्पोर्ट्स इवेंट्स के लिए पूछी जाए तो कैची हेडलाइन और बायलाइन से शुरू करेंगे, इंट्रोडक्शन में देंगे, बताएंगे क्या ओकेजन है, क्यों हम ये कल्चरल और स्पोर्ट्स इवेंट, अ, ऑर्गेनाइज करा रहे हैं, कौन इसे ऑर्गेनाइज करा रहा है, कोई स्पॉन्सर्स हैं या नहीं है। हम बताएंगे कि ये जो कल्चरल स्पोर्ट्स और इवेंट जो है ये कब हुआ था, किस वेन्यू पे हुआ था और किस समय पर हुआ था। याद रखो कि क्योंकि रिपोर्ट हम ऐसी चीज के बारे में, एक ऐसे इवेंट के बारे में लिखते हैं जो हो चुका है, इसीलिए हर बार जब ये लिख रहे होगे हमेशा ये अपने आप को याद कराते रहना कि पास्ट टेंस में लिखना है, पास्ट टेंस में लिखना है, पास्ट टेंस में लिखना है। चीफ गेस्ट कौन-कौन आए थे, कोई स्पेशल इनवाइटीज थे या नहीं, ये भी बताएंगे। हमारे ऑब्जेक्टिव्स क्या थे इस इवेंट के पीछे, इस ऑर्ग-, इस प्रोग्राम का क्या मेन हाईलाइट था, वो भी बता देंगे। कोई भी परफॉर्मेंसेस और जो इवेंट्स हुए थे उनके बारे में बताएंगे। कोई प्राइज, कोई अवार्ड, कोई रिवॉर्ड, कोई एनुअल रिपोर्ट डिस्ट्रीब्यूशन हुआ था तो वो भी बता देंगे। चीफ गेस्ट ने जाते जाते क्या दो शब्द कहे, और फाइनली हमारे प्रिंसिपल ने सबको वोट ऑफ thanks कहा। Thank you so much सब लोगों का आने के लिए। हार जीत तो यूं ही चलती रहती है, पर बड़ा मजा आया आज के प्रोग्राम में। एंड फिर आ जाएगा ओवरऑल रिस्पॉन्स।
अगर मान लीजिए कि कोई कंपटीशन के ऊपर रिपोर्ट आती है तो कैची हेडलाइन और बाईलाइन के साथ बताएंगे कि कौन से ओकेजन पे ये कंपटीशन कराया गया था, इसे किसने ऑर्गेनाइज कराया, कौन सी डेट पे, टाइम पे और वेन्यू पे ये ये कंपटीशन ऑर्गेनाइज हुआ, इस कंपटीशन के पीछे क्या ऑब्जेक्टिव था, ये कंपटीशन का कोई लेवल था क्या, कोई टॉपिक था, जैसे डिबेट कंपटीशन में कोई टॉपिक होता है, स्पीच कंपटीशन, ऐसे राइटिंग कंपटीशन में टॉपिक होता है, और कौन कौन इसके अंदर पार्टिसिपेट किया था। इतना ही नहीं, हम ये भी बताएंगे कि कंपटीशन की शुरुआत कैसे हुई, क्या कोई welcome speech थी, कोई दिया लाइटिंग सेरेमनी थी। जजेस और चीफ गेस्ट के बारे में बताएंगे कि जजेस भी आए हुए थे, चीफ गेस्ट भी आए हुए थे और वो कौन थे। परफॉर्मेंसेस और रिजल्ट बताएंगे, किस किस ने पार्टिसिपेट किया और क्या क्या परफॉर्मेंसेस हुई और कौन जीता। Finally first prize, second prize, third prize के बारे में बताएंगे और बताएंगे कि बाकी सारे लोगों ने लोगों को सर्टिफिकेट्स मिले थे। चीफ गेस्ट का मैसेज बताएंगे और ऑफ कोर्स बताएंगे कि कैसे उन्होंने बाकी सारे लोगों को भी एड्रेस किया। प्रिंसिपल ने फाइनली वोट ऑफ thanks दिया, सबको thank you बोला और ओवरऑल रिस्पॉन्स और लोगों का एक्सपीरियंस यानी कि खूब मजा आया, ये हम बताएंगे। ठीक है, फिर आ जाएगा सीधा वर्कशॉप, सेमिनार और टॉक शो। इस पे अगर क्वेश्चन आता है तो कैची हेडलाइन और बायलाइन से शुरू करेंगे, इंट्रोड्यूस करेंगे कि वर्कशॉप है, सेमिनार है या टॉक शो है, और फिर डिटेल्स देंगे कि ये कौन से डेट पे हुआ था, किस टाइम पर हुआ था, क्या ड्यूरेशन था और क्या वेन्यू था। ऑब्जेक्टिव और मोटो बताएंगे इस वर्कशॉप, सेमिनार या टॉक शो का। बताएंगे कि स्पीकर कौन कौन थे, होस्ट कौन था, गेस्ट कौन थे, चीफ गेस्ट या स्पेशल इनवाइटीज कौन थे। डिफरेंट डिफरेंट एक्टिविटीज जो इस वर्कशॉप, सेमिनार या टॉक शो में हुई थी वो भी बताएंगे। और हम लोगों के अंदर जागरूकता फैलाने के लिए एड्स यानी कौन कौन सी चीजों का इस्तेमाल किया गया था, क्या ऑडियो विजुअल मीन से हमें बताया गया, समझाया गया, क्या चार्ट्स का इस्तेमाल हुआ, डॉक्यूमेंट्री, स्किट, कोई परफॉर्मेंस दी गई या फिर कोई इंटरव्यू हुआ जिसकी मदद से हमारे अंदर जागरूकता फैलाई गई। क्वेश्चन आंसर राउंड के बारे में बताएंगे, बताएंगे कि एक्सपर्ट्स का इस मामले में क्या कहना था, लोगों के कमेंट्स बताएंगे कि वहां प्रेजेंट लोगों ने क्या सोचा। फील्ड एक्टिविटीज, जैसे मान लो हमें इंडस्ट्री में घुमाने लेकर गए, किसी ऑर्फनेज में लेके गए, तो जो भी टॉपिक था उसकी कोई फील्ड एक्टिविटी हुई थी क्या, हमने यहाँ से क्या सीखा, फाइनली वो बताएंगे और इसे कंक्लूड करेंगे। फिर आता है रैली, ड्राइव या कैंपेन। अगर कोई रैली, ड्राइव या कैंपेन होती है तो उसके पीछे कोई बहुत ही बड़ा सोशल मोटो होता है, तो उस चीज को ध्यान में रख के हेडलाइन और बायलाइन बनाएंगे। ये रैली, ड्राइव या कैंपेन क्यों हुई थी और किसने ऑर्गेनाइज किया वो बताएंगे। ड्यूरेशन बताएंगे, वेन्यू बताएंगे, कौन कौन सी प्लेसेस पे गए ये बताएंगे, क्या सोशल ऑब्जेक्टिव या मोटो था वो बताएंगे और क्या क्या एक्टिविटीज हुई वो भी।
फाइनली यहाँ पे अवेयरनेस हमने कैसे फैलाई, लोगों के अंदर जागरूकता कैसे फैलाई, क्या हम कोई पोस्टर्स लगा के गए थे, हमने कोई you know ads चिपकाए थे, कोई बैनर्स थे, हमने टोपियाँ लगाई थी, या फिर हमने टी शर्ट्स पहन रखी थी। स्पेशल रिमार्क्स या मान लीजिए कोई बड़ा इंसान, कोई वीआईपी इसके अंदर शामिल हुआ था तो वो भी बताएँगे। मीडिया अगर आई थी कवर करने के लिए तो वो भी बताएँगे, और सोशल मीडिया पे अगर ये ट्विटर पे ट्रेंड किया था तो वो भी बताएँगे। लेसन्स, आइडियाज कन्वीड और रिक्वेस्ट कि भाई हमने इससे क्या सीखा, हमने लोगों में क्या बात फैलाई, और ऑफ कोर्स यहाँ पर लोगों से हम क्या रिक्वेस्ट करते हैं। ओवरऑल सक्सेस और कंक्लूजन के साथ इसे कंक्लूड करेंगे। लास्ट तरीके की रिपोर्ट होती है कैंपेन, विजिट, एग्जीबिशन और टूर वाली। इनमें से कोई भी रिपोर्ट लिखने के लिए आए तो आप इनमें से प्लेस, डेस्टिनेशन बताएँगे, भाई हम किसने ऑर्गेनाइज किया, किसने पैसा दिया बताएँगे, कौन सी डेट पे गए थे, कितने टाइम के लिए गए थे, कौन-कौन गया था, कुछ पैसा उसमें इन्वॉल्व था, रजिस्ट्रेशन था, ओवरऑल एक्सपीरियंस कैसा रहा, ये सब तो हम बताएँगे। पर अगर कैंप पे लेकर गए हैं तो नेचर और पर्पस ऑफ कैंप बताएँगे, एक्टिविटीज बताएँगे। अगर विजिट पर लेकर गए हैं तो कहाँ पर लेकर गए थे, क्यों लेकर गए थे और क्या सीखा बताएँगे। एग्जीबिशन लगी थी तो कौन सी एग्जीबिशन लगी थी, क्या इसका कोई लेवल था, कोई सब्जेक्ट था, वो बताएँगे। और अगर स्कूल टूर पे लेकर गया था तो हमने क्या-क्या देखा, हम क्या रुके, हमने क्या-क्या खाया, खूब डांस किया, सीनिक ब्यूटी और प्रोग्राम्स के बारे में बताएँगे। सो रिपोर्ट ये छह तरीके की होती है और इसमें कंटेंट कैसे बनता है मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया। इससे बस एक चीज जो है ग्रामर में, एक्सप्रेशन में ध्यान रखना कि क्योंकि रिपोर्ट किसी पास्ट के इवेंट को रिकॉर्ड करने के लिए लिखी जाती है तो इसे हमेशा पास्ट में लिखना, नहीं तो गलती हो जाएगी। आर्टिकल और रिपोर्ट में से आप रिपोर्ट सेलेक्ट कर सकते हो क्योंकि यहाँ पर कम से कम आपके पास में एक गाइडलाइन है जिसको फॉलो करके आप अपना कंटेंट क्रिएटिविटी के साथ बना सकते हो। पर अगर आर्टिकल में कोई आपको ऐसा क्वेश्चन दिख जाए जिस क्वेश्चन को आप बहुत अच्छे से जानते हो, जिस टॉपिक को आप बहुत अच्छे से जानते हो, तो आप आर्टिकल भी चूज कर सकते हो, वो भी बुरा ऑप्शन नहीं है। रिपोर्ट का एक एग्जाम्पल देख लीजिए। Active listening workshop by Simran Kaur. Our school hosted an enlightening active listening workshop on January 21, 2024, aiming to equip students in classes 11th and 12th with a crucial life skill. Students, educators, and parents all took part in the events with enthusiasm. The workshop featured a variety of engaging exercises such as role-playing, group discussions, and interactive games. Active listening is a crucial communication skill, and these exercises encourage students to really interact with one another. The significance of paying full attention, maintaining eye contact, and listening with empathy were among the primary points stressed during the course.
Without a doubt, the workshop will benefit our students and their surroundings. It will result in enhanced peer connections and better communication. These abilities will eventually equip, equip our students with tools they need to succeed in both their academic and personal lives. इसके साथ में कंप्लीट हो गया है आपका इंटायर Writing Section. हमने पूरा Writing Section कंप्लीट कर लिया, सारे फॉर्मेट्स, सारा कंटेंट, सारे पेटेंट बॉडीज एग्जाम्पल्स के साथ कवर कर लिए। अगर आप एकदम स्टार्टिंग से लेकर अभी तक इस क्लास में बैठे हुए हैं तो मैं पूरी उम्मीद करती हूँ कि आपके जो भी डाउट्स हैं वो सॉल्व हो गए होंगे और सारे कॉन्सेप्ट्स ब्रश अप हो गए होंगे। पेटेंट बॉडी सारी एक साथ एक ही PDF में कलेक्ट करके मैं अपलोड कर दूंगी आपके लिए। अगर आप लर्न विद शिप्रा से यहाँ पर आए हैं, यानी मेरे टेलीग्राम चैनल से यहाँ पर आए हैं, तो टेलीग्राम चैनल पे भी आपको सारी पेटेंट बॉडी मिल जाएगी। और आपको Boards ka Bhramastra, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा और ऊपर भी पिन मिलेगा, वहां पे बाकी सारे पीडीएफ्स भी मिल जाएंगे। वो एब्सोल्युटली फ्री है। हर स्ट्रीम और हर सब्जेक्ट का सारा स्टडी मटेरियल एक ही जगह आपको मिल रहा है। आप उसे फ्री में अनलॉक कर सकते हैं टॉपर 95 कोड यूज करके। लिंक नीचे है, फटाफट से डाउनलोड करो पीडीएफ्स। ठीक है, सो आज ये कंप्लीट हो गया है। अब मैं आपसे मिलने वाली हूं नेक्स्ट क्लास में एक नए टॉपिक के साथ में। वर्ड लिमिट मेंटेन करने के लिए आपको यहाँ पे जो मैं पॉइंट्स बता रही हूँ वो लिखने हैं, तो आपकी लोअर लिमिट मेंटेन हो जाएगी। अगर आप ज्यादा लिख दे रहे हैं तो अपने आप को दिमाग में कहीं ना कहीं वो एक ट्रिगर सेट करना पड़ेगा कि वो आपको कंट्रोल करे। उसके लिए सिंपली एक हॉरिजॉन्टल कॉपी ले लीजिए। अ, मैं दिखाती हूँ एक मिनट, अम, कुछ ऐसी एक हॉरिजॉन्टल कॉपी। अब ये जो हॉरिजॉन्टल कॉपी है इस पे 150 वर्ड्स लिख दीजिए और वो 150 वर्ड्स देख लीजिए कि कितने पेजेस या कितने लाइन या पैराग्राफ्स में आते हैं। वो आपके दिमाग में ट्रिगर सेट करेगा। लिखते वक्त जैसे जैसे एक एक लाइन बढ़ती जाएगी आप अपने आप को कंट्रोल्ड महसूस करेंगे और वर्ड लिमिट कंट्रोल होगी। इसके साथ में अच्छे वर्ड्स का इस्तेमाल करना, अच्छी वोकैबुलरी का इस्तेमाल करना भी फालतू के वर्ड्स के, आ, ब-, फालतू का वर्ड्स का स्पेस बचाता है। तो फोकस करो कि वही बात जो आपको कहनी है अच्छे वर्ड्स के इस्तेमाल से करो और छोटे-छोटे सेंटेंसेस बनाओ। घुमा फिरा के सेंटेंसेस बनाते हो तो कंजंक्शन वंजंक्शन में बहुत वर्ड्स जाते हैं।
All right, I will see you tomorrow. कल का दिन बहुत ही खास होने वाला है क्योंकि कल हम लोग इंटायर इंग्लिश रिवाइज करने वाले हैं। तो आप कल मेरे साथ इंग्लिश पढ़ रहे होंगे सुबह 11 बजे। उस क्लास में आना बिल्कुल नहीं भूलेंगे क्योंकि मैं पूरी इंग्लिश आपको वहाँ रिवाइज कराने वाली होंगी, और बाकी फ्रेंड्स के साथ भी इसे शेयर कर दीजिएगा। मैं आपके डाउट्स के लिए एक डाउट क्लियरिंग सेशन भी प्लान कर रही हूँ, just don't worry about it. मैं डिटेल्स बहुत जल्द आपके साथ शेयर करूँगी। That's it. Thank you so much for watching. I'll see you in the next one. Bye-bye. Take care.